Welcome to OnlyIAS, स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2023 में। एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी के Current Affairs के रिवीजन का ये हमारा पहला लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम मई महीने के एनवायरनमेंट एंड इकोलॉजी के Current Affairs को रिवाइज करेंगे।
इस सेशन का first important article
mother nature a living being के बारे में है। मदुरई की जो बेंच है मद्रास हाई कोर्ट की, उन्होंने इन्वोक किया है पेरेंट्स पैट्रियाई जुरिस्डिक्शन। पेरेंट्स पैट्रियाई का मतलब होता है, एक लैटिन वर्ड है बेसिकली, जिसका मतलब होता है पेरेंट ऑफ द नेशन, जहां पर जो स्टेट होता है वो एक पेरेंट, माता-पिता की तरह वर्क करता है। यहां पर यह कहा गया है कि जो मदर नेचर है वो एक लिविंग बीइंग है, वो एक जीवित व्यक्ति है, और अगर किसी को भी लिविंग बीइंग का दर्जा दे दिया जाए तो वो एक लीगल एंटिटी हो जाता है। जो भी अधिकार एक लिविंग बीइंग को मिलते हैं वो चाहे नॉन लिविंग बीइंग ही क्यों ना हो, उसे वो मिलेंगे। मदर नेचर को अगर लिविंग बीइंग डिक्लेयर किया गया है तो मदर नेचर बीइंग लीगल, मतलब लिविंग बीइंग, उन्हें एक लीगल पर्सन को मिलने वाले सभी अधिकार मिल जाएंगे। उनकी राइट्स, ड्यूटीज, लायबिलिटीज बिल्कुल वैसे ही होंगी जैसे कि एक इंसान की होती हैं, और उन्हें प्रिजर्व भी करना होगा स्टेट को। ये rights, fundamental rights, legal right, constitutional rights सभी इंसानों जैसे ही मदर नेचर को मिलेंगे, ताकि उनके survival, safety, sustenance and resurgence को इंश्योर कर सकें, ताकि उनका स्टेटस बना रहे और हम हेल्थ और वेलबींग को इंश्योर कर सकें। यहाँ पे स्टेट और सेंट्रल गवर्नमेंट को ये भी डायरेक्ट किया गया है कि वो मदर नेचर को बचाने के लिए अप्रोप्रिएट स्टेप्स उठाएं। जो नेचुरल एनवायरनमेंट है उसे बेसिक ह्यूमन राइट के तौर पे देखा जाए। Right to life, right to life बहुत ज़रूरी है, और इसके लिए ज़रूरी है कि आपको एक अच्छा एनवायरनमेंट भी मिले। अगर अच्छा एनवायरनमेंट नहीं मिलेगा तो फिर आपका जीवन सुरक्षित कैसे रहेगा। हमारा जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो राजामाला इराविकुलम नेशनल पार्क के बारे में है। ये देखा जा रहा है कि जो न्यूबॉर्न नीलगिरी थार्स हैं, जिनकी उम्र एक साल तक होती है, उनका survival rate Rajamala Eravikulam national park में सबसे ज़्यादा है बाकी लोकेशंस की तुलना में, जैसे कि साइलेंट वैली, पोथारी या मुन्नार, जहां पर ये पाए जाते हैं। ये आइसोलेटेड हैबिटेट्स हैं बेसिकली, तो आइसोलेटेड हैबिटेट्स में वैसे भी जीवों के बचने की संभावना कम रहती है, वो एक कम्युनिटी में रहना पसंद करते हैं ना। राजामाला जो है बहुत ही बढ़िया सा हिल स्टेशन है, केरला के इडुक्की में है, और जो राजामाला हिल्स हैं ये आपको मिलेंगे इराविकुलम नेशनल पार्क में, and that is the reason कि इस नेशनल पार्क का नाम राजामाला इराविकुलम नेशनल पार्क रख दिया गया है। बेसिकली जो इराविकुलम नेशनल पार्क है ये जो कन्नन देवन हिल्स हैं, साउथ वेस्टर्न घाट का जो पूरा एरिया है 97 स्क्वायर किलोमीटर का, वहां पर फैला हुआ है। यहां पर देखिए इराविकुलम नेशनल पार्क जो है वो हाईएस्ट डेंसिटी रखता है लार्जेस्ट सर्वाइविंग पॉपुलेशन जो नीलगिरी थार की है उसकी। ये एक इंडेंजर्ड माउंटेन गोट है, बकरी जैसी एक प्रजाति है जो इंडेंजर्ड है राइट now. इस पार्क को मेनली बनाया ही गया था नीलगिरी थार को बचाने के लिए।
देखिए नीलगिरी थार तो बेसिकली यहाँ मिलता ही है। फर्दर जो इराविकुलम नेशनल पार्क है वो नीलाकुरिंजी फ्लावर्स के लिए बहुत फेमस है। हर बारह साल पे जब आप वहाँ पे जाके देखेंगे, जब बारह साल पे ये फ्लावर्स खिलते हैं तो पूरा एरिया बिल्कुल ब्लू हो जाता है इन फ्लावर्स की वजह से, और फिर उस समय ये नज़ारा देखने लायक होता है। नीलगिरी थार ये एकमात्र माउंटेन ओंगुलेट है, मतलब खुर वाला एक मैमल जो सदर्न इंडिया में पाया जाता है, जो बारह स्पीसीज इंडिया में है उनमें। नीलगिरी थार कश्मीर और भूटान का जो एरिया है वो भारत में यहाँ पर आपको मेजर, मेजरली मिल जाते हैं। बाकी साउथ इंडिया की जो लोकेशंस हैं वहाँ तो हम बात कर ही रहे हैं। जो अरेबियन थार है वो आपको ओमान और यूएई में मिलता है, ठीक है। ये तमिलनाडु का स्टेट एनिमल भी है। वेस्टर्न घाट के रीजन्स में आपको ये मिलता है बेसिकली, और छोटे-छोटे पॉकेट्स में अन्य जगहों पे भी। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में इंडेंजर्ड है और डब्ल्यू पी ए 1972 के शेड्यूल वन में है। आर्टिकल स्लोथ बियर के बारे में है। दो स्लोथ बियर्स को भी हाल ही में रेस्क्यू किया गया फॉरेस्ट ऑफिशियल्स के द्वारा झारखंड के एक गाँव से। संस्था का नाम है पीपल फॉर एनिमल ग्रुप, जिन्होंने इन स्लोथ बियर्स को बचाया। एक्चुअली में मदारी एक कम्युनिटी होती है जो जीवों का इस्तेमाल करते हैं लोगों को खेल दिखाने के लिए, और कई दफ़ा वो जंगली जानवरों को कैप्चर कर लेते हैं उन्हें ट्रेन करने के लिए। बट ये गलत है। ऐसी ही जानकारी पीपल फॉर एनिमल ग्रुप को मिली थी। हालाँकि उनके पहुँचने से पहले वो मदारी तो वहाँ से भाग गए, लेकिन स्लोथ बियर को रेस्क्यू किया जा सका। स्लोथ बियर बेसिकली आपको श्रीलंका, इंडिया, भूटान और नेपाल में मिल जाएँगे। लो लैंड वाला जो एरिया होता है बेसिकली वहाँ पर मिलते हैं ये। ये टमाइट्स को खाते हैं और चींटियों को खाते हैं, बाकी स्पीसीज से अलग। ये अपने बच्चों को अपनी पीठ पे लेकर चलते हैं, कब्स को ये अपनी पीठ पे रख के चलते हैं। शहद इन्हें बहुत पसंद होता है, तो हनी अगर इन्हें कहीं भी मिल जाए तो वो उस पर टूट पड़ते हैं। And that is the reason कि इन्हें समटाइम्स हनी बियर भी कहा जाता है। ये हाइबरनेट नहीं करते, ऐसा नहीं कि खूब सारा हनी पी के जहाँ मन में आए लेट जाते हैं, ऐसा नहीं करते हैं ये। ये फैमिली ओसिडाई से बिलोंग करते हैं, जिसमें आठ बियर्स की स्पीसीज शामिल होती हैं। ट्रॉपिकल और सब ट्रॉपिकल रीजन में मिल जाएँगे इंडिया और श्रीलंका के। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में है वल्नरेबल, साइट्स के अपेंडिक्स वन में और Indian wild protection act of 1972 के शेड्यूल वन में। पीपल फॉर एनिमल ग्रुप की बात करें यानी कि पीएफए, तो एनिमल वेलफेयर ऑर्गेनाइजेशन है जिसे मेनका गांधी जी ने फाउंड किया था। मदारीज की बात करूँ तो एक नोमैडिक कम्युनिटी होती है जो लाइवलीहुड के लिए स्ट्रीट परफॉर्मेंस देते हैं एनिमल्स के साथ, इसीलिए वजह से ये इन्हें कई बार कैप्चर भी करते हैं। और अभी का मामला भी वही था। देखिए 2012 में ये प्रश्न है, एनिमल्स और वो किस ग्रुप में आते हैं, प्रोटेक्शन ग्रुप में, वो पूछा जाता है। जैसे कि पूछा गया था which one of the following group of animal belong to category of endangered species. तो यहाँ पे जो सही ऑप्शन था that was a great Indian bustard, musk deer, red panda और एशियाटिक वाइल्ड एफ। तो ये जो आते थे ये उस समय आ जाते थे इंडेंजर्ड स्पीसीज में। So that was the correct answer. हमारा नेक्स्ट आर्टिकल सुंदरबंस के बारे में है। हाल ही में एक ऑडिट रिपोर्ट में कैग ने ये बताया कि इलीगल कंस्ट्रक्शंस और वायलेशंस हो रहे हैं दो रीजन्स में, ईस्ट कोलकाता वेटलैंड में और सुंदरबंस में। And that is the reason कि सुंदरबन न्यूज में आया। ये इमेज देखिए पुराने आर्टिकल की यहाँ पे आ गई है, इसे आप क्रॉस कर सकते हो। मैंग्रोव फॉरेस्ट का इकोसिस्टम वाला रीजन है पूरा बे ऑफ बंगाल के पास में सुंदरबन, जो कि बांग्लादेश और इंडिया में है। गंगा, ब्रह्मपुत्रा और मेघना रिवर के कन्फ्लुएंस पे या डेल्टा रीजन में बना हुआ है। दुनिया का सबसे बड़ा मैंग्रोव फॉरेस्ट भी है। इसके अतिरिक्त ये जो एरिया है इसे फॉरेस्ट रिजर्व के तौर पे तो हमेशा से ही रिकॉग्निशन मिला। 1973 में इसे सुंदरबन टाइगर रिजर्व के तौर पे डिक्लेयर कर दिया गया। 1984 में इसे सुंदरबन नेशनल पार्क का दर्जा दिया गया और यूनेस्को के वर्ल्ड हेरिटेज साइट में भी ये 1987 में चला गया। 2001 में यूनेस्को के द्वारा इसे बायोस्फीयर रिजर्व भी डिक्लेयर कर दिया गया और 2019 में इसे वेटलैंड ऑफ इंटरनेशनल इंपॉर्टेंस भी डिक्लेयर किया गया रामसर कन्वेंशन के तहत। हमारा जो नेक्स्ट आर्टिकल है वो field manual for managing human element elephant conflict के बारे में है, यानी कि एच ई सी के बारे में। अक्सर देखा जाता है कि जो हाथी हैं वो रिहायशी इलाकों में चले आते हैं। इन दैट केस उनके और इंसानों के बीच में एक कॉन्फ्लिक्ट होता है और कई बार जो ह्यूमंस होते हैं वो इन एलिफेंट्स को घायल भी कर देते हैं। अब इसके पीछे कई सारे रीजंस होते हैं। उनके उनके पास जो रिसोर्सेस हैं वो जंगल में कम होते हैं तो वो जंगल के बाहर आने लगते हैं। तो जो प्रोजेक्ट एलिफेंट है उसकी स्टीयरिंग कमेटी की सोलहवीं मीटिंग अभी हाल ही में हुई है। तो ministry of environment forest and climate climate change के तहत ये जो पूरी मीटिंग हुई उसमें एक फील्ड मैनुअल तैयार किया गया और उसी मैनुअल का नाम एच ई सी है। इस मैनुअल को मिनिस्ट्री ने तैयार किया है, जहां पे उन्हें मदद मिली है wild life institute of India की और world wide fund for nature W W F India की। इन तीनों एंटिटीज ने मिलकर इस मैनुअल को तैयार किया। अब मैनुअल में क्या है? मैनुअल में है बेसिकली गाइडलाइंस। किन के लिए? जो फॉरेस्ट स्टाफर्स हैं, जो फॉरेस्ट में स्टाफ रहता है, जो फॉरेस्ट रेंजर्स वगैरह होते हैं, उनको गाइड किया जाएगा कि आप कैसे इस कॉन्फ्लिक्ट को कम कर सकते हो। बेस्ट प्रैक्टिसेस कौन सी हैं जिनके माध्यम से ह्यूमन एलिफेंट कॉन्फ्लिक्ट को हम रिड्यूस कर पाएंगे, इसके लिए उन्हें सिखाया जाएगा या उनको गाइडलाइंस दी जाएंगी। बात करते हैं एशियन एलिफेंट्स के बारे में। एशियन एलिफेंट्स की थ्री सब स्पीसीज आपको मिलती हैं आसपास, जो इंडिया, सुमात्रा और श्रीलंका में मिलेंगी। जो इंडियन सब स्पीसीज है वो बहुत बड़ी संख्या में पाई जाती है। जो एलिफेंट्स हैं इन्हें लीड किया जाता है, इनका जो हर्ड होता है, मतलब इनका जो ग्रुप होता है जो एक साथ चलता है, आपने देखा होगा एलिफेंट्स का एक ग्रुप चलता है, उसमें जो सबसे ओल्डेस्ट और सबसे बड़ी फीमेल मेंबर होती हैं वो इस पूरे हर्ड को लीड करती हैं। तो कुल मिला के एक मैट्रियार्क सिस्टम वर्क करता है एलिफेंट्स में। जो हर्ड होता है उसमें जो लीडर होती हैं, यानी कि फीमेल मेंबर जो सबसे बड़ी और सबसे बूढ़ी होती हैं, उनकी बेटी और उनके ऑफस्प्रिंग शामिल होते हैं। जो एलिफेंट है उनका लॉन्गेस्ट नोन जेस्टेशन पीरियड होता है, यानी कि प्रेगनेंसी पीरियड होता है, जो लगभग 22 महीनों के आसपास का होता है, 680 डेज के आसपास का। ये किसी भी मैमल में सबसे ज्यादा है। फर्दर वो 14 से 45 साल के बीच में काफ्स को, बच्चों को जन्म देती हैं। बच्चों के जन्म देने का जो समय है, गैप है, वो चार साल का यूजुअली होता है। हालाँकि ऐसा नहीं कि कोई लिमिटेड है, 45 साल के बाद वो बच्चे पैदा नहीं कर सकती, वो एज पर डिपेंड करता है। समटाइम्स 50 टू 60 तक कुछ जो मैमल्स हैं वो बच्चे देती हैं, फिर वो गैप भी बढ़ता जाता है, वो पाँच साल छः साल तक बढ़ जाता है। ग्लोबल पॉपुलेशन जो एशियन एलिफेंट्स की है वो बीस हज़ार से चालीस हज़ार के बीच में है और आईयूसीएन की रेड लिस्ट में ये इंडेंजर्ड है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट में शेड्यूल वन में है और अपेंडिक्स के जो साइट्स है उसके अपेंडिक्स वन में। देखिए 2020 में प्रश्न आया था, इस प्रकार के प्रश्न पूछे जाते हैं। इंडियन एलिफेंट्स के बारे में जानकारी आपके सामने थी। पहला तो ये था कि इसमें जो एलिफेंट होता है उसे लीड किया जाता है एक फीमेल के द्वारा। दूसरा कि इनका जेस्टेशन पीरियड 22 महीनों तक का हो सकता है। एलिफेंट नॉर्मली काविंग जो होती है वो केवल 40 साल तक ही करती हैं। और चौथा ये था कि केरला में सबसे बड़ी संख्या में आपको हाथी मिलेंगे। यहाँ पे इसका सही जवाब तो ए है। एक और दो तो आपको समझ में आ गया होगा कि सही ही है। और यहाँ पे भी हमने देखा था कि कोई लिमिटेड पीरियड नहीं होता, यूजुअली 45 तक होता है या उसके आगे भी जा सकता है, तो ये गलत हो गया। चौथा भी गलत है, केरला में इनकी लार्जेस्ट पॉपुलेशन नहीं होती। लेकिन इस सवाल का जवाब मैं आपको दूँगा नहीं, बिकॉज इसका जवाब आप मुझे कमेंट बॉक्स में देंगे। आप बताइए, हाथी भारत में सबसे बड़ी संख्या में किस राज्य में पाए जाते हैं? उस राज्य का नाम आप कमेंट बॉक्स में जरूर से मेंशन करिएगा। हमारा next article grey slender loris के बारे में है। जो साइंटिस्ट हैं Salim Ali centre for ornithology के एंड नेशनल हिस्ट्री यानी कि सेकॉन के, ये कोयम्बटूर में है। उन्होंने एक सर्वे कंडक्ट किया ग्रे स्लेंडर लॉरिस के ऊपर, उनकी पॉपुलेशन के ऊपर, जो तमिलनाडु का डिंडीगुल फॉरेस्ट डिवीजन है वहां पर। बात करते हैं ग्रे स्लेंडर लॉरिस के बारे में। ये लॉरिडाई फैमिली से बिलोंग करता है, एक प्राइमेट की प्रजाति है। प्राइमेट में तो समझते हैं ना, बंदरों की प्रजाति है। झुका हुआ लैंकी पतला सा अपीयरेंस होता है इस जीव का, पतले पतले हाथ पैर होते हैं, कान जो होते हैं वो बड़े होते हैं तुलनात्मक रूप से शरीर के हिसाब से, और जो थूथन होता है स्नाउट वो पॉइंटेड होता है। आंखें ऐसी होती हैं जैसे ये UPSC की तैयारी करता हो और 18-18 घंटे पढ़ता हो, ऐसी इसकी बड़ी बड़ी आंखें हो जाती हैं। आप देख ही पा रहे होगे इमेज में। जो ग्रे स्लेंडर लॉरिस है ये नॉक्टर्नल एनिमल है, रात में चलता है, बुशेस में झाड़ियों में जाता है, खाना ढूंढता है और कभी कभार एक पेड़ से दूसरे पेड़ पर भी जंप करता रहता है। Tropical rain forest, scrub forest, semi deciduous forest या स्वैम्प्स में रहना पसंद करता है। ये तमिलनाडु का जो डिंडीगुल वाला एरिया है, ड्राई या ड्रॉट प्रोन एरिया है, वहां पर ज़्यादा खुशी से रहता है। आंध्र प्रदेश, कर्नाटका, केरला, तमिलनाडु इन रीजन्स में भी मिल जाएगा, इंक्लूडिंग श्रीलंका। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में है नियर थ्रेटेंड, साइट्स के अपेंडिक्स 2 में और डब्ल्यू पी ए 1972 के शेड्यूल 1 में। Salim Ali centre for ornithology and natural history SECON के बारे में बात करते हैं। 1990 में इसे तमिलनाडु में स्टैब्लिश किया गया ताकि हम रिसर्च कर सकें जो भारत में नेचुरल हिस्ट्री है उसके संबंध में इंफॉर्मेशन, एजुकेशन वगैरह कलेक्ट कर सकें। डॉक्टर सलीम अली बहुत ही फेमस और बर्ड साइंटिस्ट रहे हैं, इन्होंने काफ़ी अच्छा कंट्रीब्यूशन किया है इस फील्ड में नेचुरल रिसोर्सेज को लेकर, तो उन्हीं के नाम पर इसका ये नाम रखा गया है।
नेक्स्ट आर्टिकल फिशिंग कैट के बारे में है, मतलब एक ऐसी बिल्ली जो मछलियां पकड़ती है। कोलकाता बेस्ड कंजर्वेशनिस्ट ने अभी हाल ही में इसके ऊपर एक स्टडी करी।
बात करते हैं फिशिंग कैट के बारे में। फिशिंग कैट मीडियम साइज की कैट होती है, बिल्ली होती है, जो कि कैट फैमिली की पंद्रह स्पीसीज में से एक है, जो फैमिली फेलिडाई है उसकी पंद्रह स्पीसीज में से एक फिशिंग कैट भी है। ये रात में चलते हैं, नॉक्टर्नल होती हैं, प्रे करते हैं फ्रॉग्स, स्नेक्स, बर्ड्स और स्केवेंजर्स पे। इवन कोई मरा हुआ एनिमल है तो ये उसको भी खा लेते हैं। हैबिटेट की बात करें तो ये कम ऊंचाई वाले रीजन में रहते हैं, नदियों के किनारे बेसिकली रहते हैं, जहां इनको मछलियां मिल जाए शिकार करने के लिए। तो इंडस जो पाकिस्तान में है, गंगा, ब्रह्मपुत्रा, महानदी, गोदावरी, कृष्णा जो इंडिया में है, इरावती जो प्राइमरली आपको म्यांमार में मिलती है, और छोटा सा हिस्सा इंडिया और चाइना का, इस पूरे रीजन में आपको ये फिशिंग कैट मिलेगी। ये बहुत ही बढ़िया स्विमर होते हैं, मछलियों का शिकार करते हैं, इवन डाइव करके भी मछलियां पकड़ सकते हैं, तभी तो इन्हें फिशिंग कैट बोलते हैं। वैसे तो ये साल के किसी भी समय ब्रीडिंग कर सकते हैं, लेकिन इनका भारत में जो पीक सीजन होता है वो मार्च और से मई का होता है। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में ये इंडेंजर्ड है, साइट्स के अपेंडिक्स टू में है और wild Indian wild life protection act of nineteen seventy two के शेड्यूल वन में है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल स्नो लेपर्ड के बारे में है। हाल ही में स्नो लेपर्ड कंजर्वेशनिस्ट जिनका नाम चारुदत्त मिश्रा है, उन्हें वाइटली गोल्ड अवार्ड दिया गया, जो भी उनका कंट्रीब्यूशन रहा स्नो लेपर्ड्स को लेकर उसके लिए। साइंटिफिक नेम है Panthera uncia. Cold high mountains में रहना पसंद करते हैं। बारह कंट्रीज में बेसिकली आपको मिलेंगे, China, Bhutan, Nepal, India, Pakistan, Afghanistan, Russia और मंगोलिया। चाइना में इनकी आपको सबसे ज्यादा पॉपुलेशन मिल जाएगी। इंडिया में कई सारे राज्यों में मिलेंगे आपको, जम्मू एंड कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड, सिक्किम और अरुणाचल प्रदेश। कार्निवोर होते हैं, मतलब मांसाहारी होते हैं। ब्लू शीप का शिकार करते हैं, जो अर्गली वाइल्ड शीप है, इबेक्स है, मरमोट जो कि एक प्रकार की गिलहरी होती है, पिकास और हेयर्स पर भी ये शिकार करते हैं। दुनिया के मोस्ट इल्यूसिव कैट्स में से एक है। इल्यूसिव का मतलब ये होता है कि दिखते नहीं है जल्दी, बड़े शर्मीले होते हैं और चूंकि बर्फ में रहते हैं, इस तरीके से रहते हैं कि आप इन्हें देख नहीं पाएंगे, बड़ी मुश्किल से आपको ये दिखेंगे। हाई एलिवेशन वाले हैबिटेट में रहना पसंद करते हैं। इनके शरीर पर आपको व्हाइट ग्रे कोट्स मिलेंगे, यानी कि बाल मिलेंगे, जिसपे लार्ज ब्लैक स्पॉट्स भी मिल जाएंगे। पूरा शरीर फर से कवर्ड होता है। इनकी जो पूंछ होती है ये इनको बैलेंस करने में हेल्प करती है। चूंकि ये माउंटेनियस एरिया में रहते हैं तो टफ टेरेन में इन्हें जाना होता है, तो बैलेंस जरूरी है। और इसके अलावा जब वो सो रहे होते हैं तो उससे वो अपनी बॉडी को भी कवर करते हैं। शाई होते हैं, मुश्किल से जंगल में देखे जाते हैं, मैं आपको बता चुका हूं। आईयूसीएन की रेड लिस्ट में है वल्नरेबल, साइट्स के अपेंडिक्स वन में और Indian wild life protection act of nineteen seventy two के शेड्यूल वन में। हमारा next article state of world's bird report के बारे में है। इस रिपोर्ट का भी एनुअल रिव्यू अभी हाल ही में आया है। ये एक पीयर रिव्यू जर्नल में आता है, जर्नल में आता है। बर्ड लाइफ इंटरनेशनल का फ्लैगशिप साइंस पब्लिकेशन है ये, जहां पर इस पूरी रिपोर्ट को पब्लिश किया जाता है। हम बर्ड्स की कंडीशन को ओवरसी करते हैं और देखते हैं कि किस प्रकार से उनकी पॉपुलेशन में या स्ट्रेस सिचुएशन में बदलाव आ रहा है। क्या निकल के आया दो हज़ार बाईस की रिपोर्ट में, अड़तालीस परसेंट बर्ड्स दुनिया भर में
पॉपुलेशन डिक्लाइन देख रहे हैं, उनकी संख्या में गिरावट आ रही है। और भारत में तो 80% स्पीसीज अपने नंबर्स में कमी दर्ज कर रही हैं और 50% तो स्ट्रांगली नीचे जा रहे हैं, जहां पर ध्यान देने की आवश्यकता है। हमारा next article UNCCD conference of parties के बारे में है। Union minister for environment Bhupendra Yadav ji ने अभी हाल ही में नेशनल स्टेटमेंट डिलीवर किया। फिफ्टींथ सेशन अभी चल रहा है कॉप का। किसका कॉप? यूएनसीसीडी का, कोट डी आइवर में। कोट डी आइवर एक वेस्ट अफ्रीकन कंट्री है। घाना इसका पड़ोसी देश है। पड़ोसी देशों में बुर्किना फासो, माली, गिनी और लाइबेरिया भी शामिल है। तो ये कोट डी आइवर है, ठीक है। तो वेस्ट अफ्रीकन कंट्री है जहां पर अभी कॉप की ये मीटिंग चल रही है यूएनसीसीडी की। यूएनसीसीडी का कॉप यानी कि कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज होता क्या है? कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज एक ग्रुप है जिसमें होती हैं सरकारें और कुछ ऑर्गेनाइजेशंस जैसे कि यूरोपियन यूनियन। इनका काम होता है कि ये इस कन्वेंशन को गाइड करें कि कैसे हम ग्लोबल चैलेंजेस हैंडल कर सकते हैं, जिसके लिए इस पूरे कॉन्फ्रेंस को तैयार किया गया। कुल मिला के कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज इस कन्वेंशन के लिए एक मेन डिसीजन मेकिंग बॉडी है। ये डिसाइड करते हैं कि हम डेजर्टिफिकेशन को कैसे कॉम्बैट करेंगे या जो एसोसिएटेड इनिशिएटिव्स हैं उन्हें कैसे हैंडल किया जाएगा। जो कॉप है उनकी मीटिंग दो साल में एक बार होती है और 2001 से ही ये मीटिंग होती रही है। अभी तक इसके 14 सेशंस हो चुके हैं, यानी कि 14 मीटिंग्स, और 15वीं अभी चल रही है। जो 14वां सेशन था वो 2019 में न्यू दिल्ली में हुआ था और जो 15वां है वो 9 से 20 मई के बीच में 2022 का जो समय है अभी वहां पर कोट डी आइवर के अबिदजान में चल रहा है। फोकस एरिया बेसिकली ड्रॉट तो होगा, डिजर्टिफिकेशन है तो ड्रॉट, लैंड रिस्टोरेशन ये तो रहेंगे। कुछ रिलेटेड इनेबलर्स भी हैं जो इनसे जुड़े हुए हैं, जैसे कि land right, gender equality, youth empowerment, इन सब पर भी ध्यान दिया जाता है। इस बार की थीम रही land life legacy from scarcity to prosperity. ये तो रहा यूएनसीसीडी का मामला। अब आइए इसकी भी बात कर लेते हैं ना, यूएनसीसीडी के बारे में बात कर लेते हैं। 1984 में यूएनसीसीडी को स्टैब्लिश किया गया। अगर आप देखें तो एनवायरनमेंट और डेवलपमेंट इसे लिंक करते हुए जहां पर हम बात करते हैं सस्टेनेबल लैंड मैनेजमेंट की, जमीन को सही तरीके से मैनेज किया जाए, उस संबंध में ये एकमात्र लीगली बाइंडिंग एग्रीमेंट है जहां पर कही गई बातों को मेंबर पार्टीज को जरूर से फॉलो करना होगा। जो कन्वेंशन है वो arid, semi arid, dry, sub humid areas, जिन्हें आप ड्राई लैंड भी बोलते हैं, उन सभी पर फोकस करता है, जिनमें कुछ बहुत ही वल्नरेबल इकोसिस्टम हो सकते हैं। तो दुनिया में ये लोकेशंस कहीं भी हों उन पर फोकस किया जाएगा, रिस्टोरेशन के प्रयास किए जाएंगे। कन्वेंशन की 197 पार्टीज हैं। पार्टीज इसलिए बोल रहे हैं क्योंकि केवल कंट्रीज नहीं है बल्कि ऑर्गेनाइजेशंस भी हैं इसकी पार्टी, जो कोशिश करते हैं कि जो ड्राई लैंड वाले एरिया में लोग रह रहे हैं उन्हें लिविंग कंडीशंस मिल जाएं, उनके लैंड और सॉइल प्रोडक्टिविटी को रिस्टोर किया जाए, ड्रॉट की कंडीशन में उन्हें कम नुकसान हो। यूएनसीसीडी कमिटेड है बॉटम अप अप्रोच को लेकर।
आप लोकल लेवल पे काम करिए, नीचे के लेवल पे काम करिए, धीमे धीमे बड़े रिजल्ट्स मिलने लग जाएंगे। And that is the reason कि लोकल पीपल के पार्टिसिपेशन पर फोकस किया जाता है डिजर्टिफिकेशन और लैंड डिग्रेडेशन को कॉम्बैट करने के लिए। 2016 में एक प्रश्न आया था। इस प्रश्न को बताने का मेरा एक उद्देश्य और भी है कि आप देखें कि क्वेश्चन का नेचर क्या होता है। यूजुअली जब आप कोई टॉपिक पढ़ते हैं, वहां पर अगर किसी टॉपिक के एम्स एंड ऑब्जेक्टिव्स की बात की गई हो, इंपॉर्टेंस की बात की गई हो, तो एक जनरल सा नोशन क्या होता है कि अरे ये तो मेंस का पॉइंट हुआ, इससे जो क्वेश्चंस आएंगे वो मेंस में आएंगे या फिर ये बात मेरे मेंस में काम आएगी। लेकिन आप इस क्वेश्चन को देखिए, यहां पर आपसे पूछा जा रहा है यूएनसीसीडी की इंपॉर्टेंस। You may feel कि ये मेंस का पार्ट है, लेकिन क्वेश्चन प्रीलिम्स में पूछा गया है। पहला स्टेटमेंट है कि इसका एम है कि हम इफेक्टिव एक्शंस लें इनोवेटिव नेशनल प्रोग्राम और सपोर्टिव इंटरनेशनल पार्टनरशिप के माध्यम से। अब यहां पर इस टॉपिक के एम की बात की गई है, ये पहला स्टेटमेंट है। दूसरा है इसके फोकस एरिया पर। फोकस एरिया हम बता रहे हैं कि साउथ एशिया और नॉर्थ अफ्रीका रीजन पे स्पेशल फोकस ये रखते हैं और ज्यादातर फाइनेंसेस इसी एरिया के लिए दिए जाते हैं। तीसरा यह है कि ये कमिटेड है बॉटम अप अप्रोच को लेकर। तो देखिए दो स्टेटमेंट तो करेक्ट है, ये पहला वाला भी सही है, दूसरा वाला भी सही है, तीसरा वाला भी सही है, दूसरा वाला गलत है, because यहां पे ऐसा कोई फोकस एरिया नहीं है, जहां भी लैंड डिग्रेडेड है वो फोकस करते हैं। कुल मिलाकर इस क्वेश्चन का ऑब्जेक्टिव ये है कि ये इंपॉर्टेंस, सिग्निफिकेंस, इंप्लीकेशंस, इनसे प्रश्न पूछे जाते हैं प्रीलिम्स में भी। तो जब भी आप कोई टॉपिक पढ़ते हैं तो इन सब चीजों पे भी ध्यान रखें, aim, objectives, focus areas, approach, इन सबसे भी आपसे प्रीलिम्स में क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो ये जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस होते हैं ये आपको गाइड करते हैं कि बेसिकली क्वेश्चन किस नेचर के आ सकते हैं, और जब भी आप टॉपिक पढ़ते हैं तो उस नेचर से संबंधित जो भी इंफॉर्मेशन होती है उस पर भी ध्यान रखते हैं। देखते हैं अपना अगला आर्टिकल जो कि मिशन अमृत सरोवर के बारे में है। 75 पॉन्ड्स गाजियाबाद में तैयार कर लिए गए हैं कि उन्हें रिवाइव करेंगे हम सेंटर के अमृत सरोवर स्कीम के माध्यम से। अप्रैल के इस साल में इस स्कीम को लॉन्च किया गया। बेसिक ऑब्जेक्टिव तो यही है कि हमें हर डिस्ट्रिक्ट में 75 पॉन्ड्स एटलीस्ट या तो कंस्ट्रक्ट करने हैं या उन्हें डेवलप करना है। इनिशिएटिव के तहत जो एक पॉन्ड तैयार होगा वो कम से कम एक एकड़ का होना चाहिए और उसके पास कैपेसिटी होनी चाहिए 10,000 क्यूबिक मीटर पानी को स्टोर करने की। टोटल एरिया इस लिहाज से कुछ ऐसा होगा कि हम 50,000 वाटर बॉडीज पूरी, पूरे भारत की टेरिटरी में डेवलप कर लेंगे। कई सारी मिनिस्ट्रीज इसमें हिस्सा बनती हैं। Department of rural development, department of land resources, मतलब ये जो मिनिस्ट्रीज या डिपार्टमेंट्स हैं, department of drinking water and sanitation, department of water resource, ministry of Panchayati Raj and ministry of forest, environment and climate change, ये सब इसका हिस्सा है। टेक्निकल पार्टनर है Bhaskaracharya national institute for space application and geo informatics. 2023 के 15 अगस्त तक इस पूरे मिशन अमृत सरोवर को इंप्लीमेंट करना है। स्ट्रेटजी क्या है, कैसे करेंगे इसको? स्ट्रेटजी बिल्कुल सिंपल है। मनरेगा में जो काम दिया जाता है, 15 फाइनेंस कमीशन का जो ग्रांट है उसमें भी इसमें इस्तेमाल करेंगे। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना की जो सब स्कीम है, वाटरशेड डेवलपमेंट कंपोनेंट, हर खेत को पानी, इन सभी स्कीम्स का इस्तेमाल करेंगे हम इन सरोवरों को बनाने के लिए। मिशन में हम सिटीजन्स को मोबिलाइज करेंगे, नॉन गवर्नमेंट रिसोर्सेज का भी इस्तेमाल करेंगे इस पूरे एफर्ट को सप्लीमेंट करने के लिए।
हमारा next article shallow and deep ecologism के बारे में है। एनवायरमेंटल इकोलॉजी का बहुत ही बढ़िया सा और बेसिक सा कॉन्सेप्ट है, आपको इसके बारे में जरूर से जानना चाहिए, मेंस में काम आता है। इंडिया धीमे धीमे बहुत ज्यादा हीट वेव्स की चपेट में है। इन बिटवीन दो एनवायरमेंटल फिलोसफीज पर चर्चा की जा रही है कि क्या अब समय आ चुका है कि हम इनको फॉलो करें। ये फिलोसफीज इंसानों की नेचर के साथ जो रिलेशनशिप है उसको एक्सप्लेन करते हैं। इन फिलोसफीज का नाम है शैलो एंड डीप इकोलॉजिज्म। क्या है शैलो और डीप इकोलॉजिज्म? ये कॉन्सेप्ट 1970s में इमर्ज हुआ। नॉर्वे के फिलोसोफर थे एर्ने नाइस। उन्होंने पोल्यूशन और कंजर्वेशन मूवमेंट्स को लेकर जो एक ट्रेडिशनल बातचीत चल रही थी, डिबेट एंड डिस्कशंस चल रहे थे, उनसे हटकर कुछ नया सोचने का प्रयास किया और इन बिटवीन उन्होंने ह्यूमंस को सेंटर में रखा। उन्होंने ह्यूमंस को सेंटर में रख के एनवायरमेंटल क्राइसिस को एक्सप्लेन किया और इसके लिए दो कॉन्सेप्ट्स इमर्ज होकर आए। पहला था शैलो इकोलॉजिज्म। शैलो इकोलॉजिज्म को हम वीक इकोलॉजिज्म भी कहते हैं। इसके पहले कि हम शैलो या डीप इकोलॉजिज्म की बात करें, इकोलॉजी की बात करते हैं। इकोलॉजी क्या है? इकोलॉजी एक स्टडी है जहां पे हम रिलेशनशिप को स्टडी करते हैं। लिविंग ऑर्गेनिजम्स जिनमें इंसान भी शामिल हो जाएंगे, उनके फिजिकल एनवायरनमेंट के साथ उनकी क्या रिलेशनशिप है। यहाँ पे हम बेसिकली प्लांट्स, एनिमल्स और उनके आसपास के जो भी सराउंडिंग्स हैं उनके साथ उनके इंटरेक्शन को स्टडी करते हैं। तो ये तो मतलब हो गया इकोलॉजी का। शैलो इकोलॉजिज्म क्या है? शैलो इकोलॉजिज्म जिसे वीक इकोलॉजिज्म भी कहा जाता है, इसमें हम देखते हैं कि आखिर हमें इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम्स को कैसे एड्रेस करना है। दोनों ही फिलोसफीज इन्वायरमेंटल प्रॉब्लम को एड्रेस करने का सोल्यूशन बताते हैं। तो पहला जो वीक इकोलॉजिज्म है उसका सोल्यूशन बिल्कुल सिंपल है। आप जो लाइफस्टाइल अपनाए हुए हैं उनको अपनाए रहिए, कोई दिक्कत नहीं है, उसे आप फॉलो करते रहिए, लेकिन इन बिटवीन आप अपनी लाइफस्टाइल में कुछ ऐसे चेंजेस करिए जिनकी वजह से आप एनवायरमेंटल डैमेज को मिनिमाइज कर सकें। जैसे कि आप व्हीकल का इस्तेमाल करते हैं तो व्हीकल का इस्तेमाल बंद मत करिए, वो करते रहिए, लेकिन ऐसी व्हीकल्स का इस्तेमाल करिए जो कि कम पोल्यूशन फैलाते हों, या फिर आप क्लोरोफ्लोरोकार्बन्स का इस्तेमाल कम कर दीजिए, एयर कंडीशनर्स का इस्तेमाल कम कर दीजिए। ये सारी चीजें आप करिए ताकि एनवायरनमेंट को कम नुकसान हो। लेकिन जो स्टेप्स हैं ये कमजोर स्टेप्स हैं, मतलब आप कुछ बहुत बड़ा बदलाव नहीं कर रहे हैं। दैट इज द रीजन कि इसे वीक इकोलॉजिज्म या सेलो इकोलॉजिज्म कहा गया। फिर मामला आता है डीप इकोलॉजिज्म का। डीप इकोलॉजिज्म जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है, यहां पे आपको कुछ बहुत गहराई से करना होगा, मतलब कुछ ऐसा चेंज जो बहुत बड़ा बदलाव लेकर आए। And that is the reason कि डीप इकोलॉजिज्म रेडिकल चेंज की बात करता है। वो कहता है कि हमें अचानक से कुछ बड़े बदलाव करने होंगे तभी हम एनवायरनमेंट को फाइट कर पाएंगे, जो पोल्यूशन है, जो डिग्रेडेशन है उसको। ये लार्ज स्केल चेंजेस की बात करते हैं हमारी लाइफस्टाइल में, क्योंकि अगर हमने लार्ज स्केल चेंजेस अभी नहीं किए तो फिर हम एनवायरमेंटल पोल्यूशन, पोल्यूशन या डिग्रेडेशन को काउंटर नहीं कर पाएंगे। 2015 में देखिए एक प्रश्न आया था इकोसिस्टम। इकोसिस्टम का उन्होंने डिस्क्रिप्शन पूछा था हमसे और सही जवाब सी था, a community of organism together with environment in which they live. तो इस प्रकार के कई दफा साधारण प्रश्न भी पूछ लिए जाते हैं। हमारा next article global annual to decadal climate update report के बारे में है। इसे हाल ही में रिलीज किया गया है। किसने रिलीज किया? डब्ल्यू एम ओ ने, वर्ल्ड मेट्रोलॉजिकल ऑर्गेनाइजेशन ने।
जब वो एनुअल अपडेट तैयार करते हैं तो दुनिया भर में जो भी क्लाइमेट साइंटिस्ट हैं उनके बेस्ट प्रेडिक्शन सिस्टम और उनकी एक्सपर्टीज का सहारा लेते हैं ताकि वो कुछ एक्शनेबल इंफॉर्मेशन तैयार कर सकें डिसीजन मेकर्स के लिए। इंडिया के लिए क्या निकल के आया? इंडिया के लिए ये निकल के आया कि आने वाले चार सालों में इंडिया में जो टेम्परेचर होगा वो बिलो नॉर्मल होगा। थोड़ा अजीब लग रहा है ना, क्योंकि इस समय तो गर्मी कितनी ज्यादा पड़ रही है, मतलब हीट वेव्स का प्रकोप चल रहा है। इन बिटवीन कोई ऐसी फाइंडिंग आए जो कहे कि अगले चार सालों में टेम्परेचर बिलो नॉर्मल रहेगा, तो पढ़ के तो अच्छा लग रहा है, लग रहा है कि हाँ ऐसा हो तो बढ़िया है। खैर ऐसा कुछ दिखता अभी तो नजर नहीं आ रहा। और ये बिलो नॉर्मल टेम्परेचर के लिए कारण क्या बता रहे हैं? ये कह रहे हैं कि यहाँ पर रेनफॉल एक्टिविटी बढ़ेगी, हमें अबव नॉर्मल रेनफॉल मिलेगी, इसलिए टेम्परेचर गिरेगा। काश ऐसा हो। डब्ल्यू एम ओ के बारे में बात करें तो इंटरगवर्नमेंटल ऑर्गेनाइजेशन है, 193 मेंबर्स हैं, यूएन की स्पेशलाइज्ड एजेंसी है, इंडिया डब्ल्यू एम ओ का मेंबर है और इसका हेडक्वार्टर है स्विट्जरलैंड के जिनेवा में।
आर्टिकल भारत टैप इनिशिएटिव के बारे में है। टैप समझते हैं ना, नल की टोटी, मतलब उससे मिला जुला कुछ होगा ज़रूर। Ministry of housing and urban affairs ने अभी हाल ही में इस इनिशिएटिव को लॉन्च किया है। इस इनिशिएटिव में निर्मल जल प्रयास और भारत टैप इनिशिएटिव दोनों ही शामिल रहे। एक्चुअली में एक एग्जीबिशन चल रहा था, प्लम्बेक्स इंडिया एग्जीबिशन। प्लम्बेक्स, प्लम्बर से मिलता जुलता शब्द है ना, तो प्लम्बिंग से रिलेटेड जो भी आइटम्स होते हैं उनका ये एग्जीबिशन था। इस एग्जीबिशन में ऐसे प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज को शोकेस किया जा रहा था जो प्लम्बिंग, वाटर या सैनिटेशन इंडस्ट्री में इस्तेमाल होते हैं। कुल मिला के आपके बाथरूम या फिर सैनिटेशन से रिलेटेड जो भी आइटम्स हैं उनका एग्जीबिशन था ये। ये जो कॉन्सेप्ट है बेसिकली, इसका बेसिक ऑब्जेक्टिव ये है कि हम लो फ्लो टैप्स तैयार करें या ऐसे फिक्सचर्स तैयार करें जिनसे पानी बहुत कम निकलता हो। आप हाथ धोने के लिए टैप ओपन करते हैं, कम पानी निकलेगा तब भी आप हाथ धो सकते हैं, क्योंकि हाथ धीमे धीमे आप धोते हैं, उतने पानी की नीड होती नहीं जितना टैप निकालता है। तो अगर हम ऐसा टैप तैयार करें जो कम पानी निकाले तो पानी की थोड़ी बहुत बचत तो होगी। इसके अतिरिक्त हमें low flow sanitary ware scale के बेसिस पे तैयार करना होगा, कुछ ऐसा जो पानी का कंजम्पशन कम करता हो। ठीक है, यहाँ पर देखिए बेनिफिट्स ये होंगे कि इसके माध्यम से हम 40% वाटर सिक्योर कर पाएंगे, पानी को बचा पाएंगे, एनर्जी को भी बचा पाएंगे, क्योंकि हम लेस वाटर इस्तेमाल करेंगे तो उसको निकालने के लिए जो एनर्जी रिक्वायर्ड होती है, पंपिंग, ट्रांसपोर्टेशन या प्योरिफिकेशन, वो भी कम इस्तेमाल होगा। सिग्निफिकेंस ये है कि अगर धीमे धीमे हम इसे आसानी से और जल्दी से एक्सेप्ट कर लेते हैं तो कंजर्वेशन एफर्ट्स में एक तेजी आएगी। बात करते हैं इन इनिशिएटिव्स के बारे में, जैसे निर्मल जल प्रयास इनिशिएटिव। ये इनिशिएटिव है नार्डेको माही का, नारेडको माही का बेसिकली। इनका क्या काम होता है, ये ग्राउंड वाटर को मैप करते हैं, क्योंकि ज़मीन के भीतर जो पानी है वो हमारे लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है, बिकॉज ये सोर्स ऑफ ड्रिंकिंग वाटर है। टारगेट ये है कि पर ईयर हमें 500 करोड़ लीटर पानी जो है वो बचाना है।
नाडेको की बात करते हैं। नाडेको का फुल फॉर्म है national real estate development council. इसे स्टैब्लिश किया गया था 1998 में एक ऑटोनॉमस सेल्फ रेगुलेटरी बॉडी के तौर पे। ये ऑटोनॉमस है, अपने रेगुलेशंस खुद ही लगाती है। Ministry of housing and urban affairs के तहत काम करती है। पर्पस क्या है? ये एपेक्स बॉडी है जो सभी स्टेक होल्डर्स को सभी स्फीयर में नेशनल लेवल पे कोऑर्डिनेट करवाती है कि रियल स्टेट का डेवलपमेंट अच्छी तरीके से किया जाए। अब देखिए, जो नाडेको है उसी का इनिशिएटिव है नाडेको माही। जो नाडेको माही है बेसिकली इन्होंने मतलब नाडेको ने ही अपनी एक वुमेन विंग तैयार करी थी 2021 में, जिसमें ये रियल स्टेट सेक्टर में वुमेन एंटरप्रेन्योरशिप को बढ़ाने की कोशिश कर रहे हैं। 2012 का एक प्रश्न मेरे सामने है, मिशन के बारे में है, एक नेशनल वाटर मिशन के बारे में है। कहा यह जा रहा है कि अगर नेशनल वाटर मिशन को पूरी तरीके से इंप्लीमेंट कर दिया जाए तो इसका क्या इंपैक्ट पड़ेगा। अब यहाँ पर देखिए इंपैक्ट, सिग्निफिकेंस, हम कई दफ़ा बात कर रहे हैं कि ये मेंस के पर्सपेक्टिव से आपको टॉपिक्स लगेंगे, लेकिन प्रीलिम्स में इनसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, सो ब्रॉडर अंडरस्टैंडिंग के लिए ज़रूरी है कि इंपैक्ट्स एंड ऑल भी पूछे जाते हैं। तो पहला तो ये है कि इससे वाटर नीड्स अर्बन एरियाज में पूरी हो जाएंगी, जहां पर हम वेस्ट वाटर को रिसाइकिल कर पाएंगे अंडर नेशनल वाटर मिशन। दूसरा ये है कि इससे कोस्टल सिटीज़ के वाटर रिक्वायरमेंट को हम पूरा कर पाएंगे, जहां पे पानी के इनएडिक्वेट अल्टरनेटिव्स हैं, और इसके लिए हम अप्रोप्रिएट टेक्नोलॉजीज़ को अडॉप्ट करेंगे। ये दोनों बातें तो सही लग रही हैं, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। तीसरा यह है कि इस मिशन के तहत हम सभी हिमालयन रिवर्स को पेनिनसुलर रिवर्स के साथ जोड़ देंगे। अब सभी को जोड़ देंगे, ये तो देखिए एक्सट्रीम स्टेटमेंट हो गया ना, सभी को जोड़ पाएंगे कि नहीं जोड़ पाएंगे। अक्सर हम कहते हैं कि जो एक्सट्रीम स्टेटमेंट्स होते हैं या एब्सोल्यूट स्टेटमेंट होते हैं UPSC में, वो गलत होते हैं। तो वो ऐसे स्टेटमेंट्स होते हैं, ऑल ऑल हो गया तो सारी नदियों को जोड़ेंगे, लॉजिकली लग रहा है कि गलत होना चाहिए। और दूसरा ये है यहाँ पे चौथा, the expense incurred by farmers for digging borewells, मतलब बोरवेल्स को डिग करने में जो भी फार्मर्स खर्चा लगाते हैं या मोटर्स वगैरह इंस्टॉल करते हैं, पंप सेट लगाते हैं पानी निकालने के लिए, उसमें जो भी खर्चा आता है गवर्नमेंट सारा रीइम्बर्स कर देगी, वो उनको वापस कर देगी। अब यहाँ पे देखिए एक कीवर्ड आ गया कंप्लीटली, ये भी एब्सोल्यूट वर्ड हो गया ना। तो एब्सोल्यूट वर्ड वाले क्वेश्चंस या स्टेटमेंट्स अक्सर गलत हो जाते हैं, तो यहाँ दो और तीन भी गलत हैं। अगर आप एब्सोल्यूट वर्ड पे नहीं भी जाओगे, अंडरस्टैंडिंग पे भी जाओगे, यूल गेट टू नो कि इसको तो गलत होना चाहिए। सो ये भी गलत हो गया।
Article Ramgarh Vishdhari wild life sanctuary के बारे में है। हाल ही में इसे एक टाइगर रिजर्व के तौर पे नोटिफाई कर दिया गया है। आपकी जानकारी में हो गया कि भारत में वर्तमान में 51 टाइगर रिजर्व्स हैं और इस एडिशन के बाद टाइगर रिजर्व्स की संख्या 52 हो गई है। तो जो लेटेस्ट टाइगर रिजर्व भारत में बना वो कौन सा है? रामगढ़ विषधरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी, जिसे अभी हाल ही में टाइगर रिजर्व का दर्जा दे दिया गया। लोकेशन क्या है? राजस्थान में है प्राइमरली, ये आपको याद रखना है कि ये राजस्थान में लोकेटेड है। थोड़ा सा और माइक्रो लेवल पे जाएंगे तो जो बूंदी डिस्ट्रिक्ट है लार्जली आपको वहां पे मिलेगा, और कुछ हिस्सा भीलवाड़ा और कोटा डिस्ट्रिक्ट का भी इस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में कवर हो जाएगा, जो कि अब टाइगर रिजर्व बन चुका है। गवर्नमेंट ऑफ राजस्थान ने डिक्लेयर किया था इसे सेंचुरी के तौर पे 1982 में। जो सेक्शन 5 है Rajasthan wild life and bird protection act of 1951, उसी को आधार बना के 1982 में इसे वाइल्ड लाइफ सेंचुरी का दर्जा दिया गया। यहाँ पर आपको मिलते हैं Indian wolf, leopards, striped hyena, chinkara, antelope और फॉक्सेस।
रामगढ़ वाइल्ड लाइफ, ये विषधरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है ये एक बफर की तरह भी काम करता है रणथंभौर नेशनल पार्क के लिए। काफ़ी फेमस वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है। एक बफर के तौर पे भी ये अटैच हो जाती है रणथंभौर नेशनल पार्क के साथ। रामगढ़ विषधरी वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है ये भारत का फिफ्टी सेकेंड टाइगर रिजर्व बन गया और राजस्थान का चौथा। इसके अलावा जो तीन टाइगर रिजर्व राजस्थान में हैं, दो हज़ार रणथंभौर, सरिस्का और मुकुंदरा, तो चार राजस्थान में हैं, आप याद रख सकते हैं। टाइगर का जो स्टेटस है, status of tiger in India report के अकॉर्डिंग जो 2019 में आई थी, भारत में वर्तमान में 20 राज्यों में दो हज़ार नौ सौ सड़सठ, two thousand and nine hundred and sixty seven tigers हैं। हो सकता है ये संख्या अब 3000 पार भी कर गई हो, ठीक है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल बायोमटेरियल के बारे में। बायोमटेरियल कोई भी ऐसा मटेरियल होता है जो हमारी बॉडी के साथ इंटरेक्ट करता है और किसी भी प्रकार की हीलिंग में या डायग्नोसिस में हमारी मदद करता है। एग्जाम्पल के तौर पे कोई एक पट्टी जो आपके घाव पे बांधी जाती है और वो हमारी बॉडी को हील करे बजाय इसके कि नुकसान पहुंचाए। बायोमटेरियल कोई भी ऐसा सब्सटेंस हो सकता है जिसे इंजीनियर किया जाए कि हमारे बायोलॉजिकल सिस्टम के साथ इंटरेक्ट करके मेडिकल पर्पज से हमारी मदद करे। वो थेरेपेटिक या डायग्नोस्टिक हो सकता है। अभी हाल ही में जो बायोमटेरियल डेवलप किया गया है वो हमारे बॉडी में हीलिंग प्रोसेस को हेस्टन करेगा। इसे हम डिराइव कर रहे हैं एक पॉलीमर पुलुलन से। जो पॉलीमर पुलुलन है वो एक फंगस से निकलता है। उस फंगस का नाम है Aerobasidium pullulans and that is the reason कि इसे पॉलीमर पुलुलेंस कहा जा रहा है, ठीक है। जो बायोमटेरियल है ये वॉन्ड को डिसइंफेक्ट करने में कैपेबल होगा और हीलिंग प्रोसेस को तेज करेगा। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल एनजीटी के बारे में है, नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल के बारे में है। पार्लियामेंट में अभी देखिए जो सुप्रीम कोर्ट है उनके सामने एक प्ली गई थी, एक इन्फॉर्मेशन दे देता हूं तब आपको ये आर्टिकल समझ में आएगा। एनजीटी इन्वायरमेंट के मामलों को देखता है, अगर कोई इन्वायरमेंटल कंसर्न है तो आप नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल में जा सकते हैं केस करने। एनजीटी के द्वारा जो भी निर्णय दिया गया है अगर उसमें किसी को आपत्ति है तो आप हाई कोर्ट में नहीं जा सकते, आपको सीधा सुप्रीम कोर्ट में जाना पड़ेगा। And that is the key point. यहाँ पे पेटिशनर्स ने सुप्रीम कोर्ट के सामने ये कहा कि एनजीटी को एक्सेसिव राइट्स दिए गए हैं, मतलब एनजीटी के बाद अपील का अधिकार हाई कोर्ट में नहीं होता बल्कि सीधा सुप्रीम कोर्ट जाना पड़ता है। यह हाई कोर्ट की अथॉरिटीज को लोअर करता है जो कि गलत है। यहाँ पे पार्लियामेंट ने एनजीटी को आवश्यकता से अधिक अधिकार दिए गए हैं दिए हैं। अब यही जो पिटीशन है वो पार्लिया-, सुप्रीम कोर्ट के पास थी। सुप्रीम कोर्ट ने यहाँ पे जवाब दिया है और इस पिटीशन को पूरी तरीके से रद्द करते हुए ये कहा कि पार्लियामेंट ने एनजीटी को कोई स्पेसिफिक राइट नहीं दिए हैं। यहाँ पर बहुत ज़रूरी है, ये कोई एक्सेसिव केस ऑफ डेलीगेशन नहीं है जहाँ पर सेंट्रल गवर्नमेंट ने किसी संस्था को बहुत ज़्यादा राइट दे दिया हो। इसे सुई जेनरिस इंस्टीट्यूशन के तौर पर डेवलप किया गया है। ये इन्वायरमेंटल राइट्स को इन्फोर्स करता है, राइट टू लाइफ आर्टिकल 21 के तहत ये बहुत ज़रूरी है और इसीलिए जो भी अधिकार एनजीटी के पास हैं वो रूल्स एंड रेगुलेशंस के बेसिस पे हैं। ये कोई एक्सेसिव राइट नहीं है जहां पर सीधे सुप्रीम कोर्ट के पास जाने का अधिकार होता है। एनजीटी को 2010 में बनाया गया था नेशनल ग्रीन ट्रिब्यूनल एक्ट 2010 के तहत, जहां पे एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन वाले इश्यूज को तेजी से डिस्पोज करने का प्रयास किया गया।
ये 1908 के कोड ऑफ सिविल प्रोसीजर को फॉलो करें जरूरी नहीं, ये नेचुरल जस्टिस के प्रिंसिपल के बेसिस पे काम करते हैं। इनके पास जिम्मेदारी है कि ऐसे मामलों को छह महीने के भीतर ये क्लियर करें। अगर ट्रिब्यूनल के ऑर्डर के अगेंस्ट में किसी को कोई आपत्ति है तो उसे सुप्रीम कोर्ट में जाना होगा। इसका प्रिंसिपल प्लेस न्यू दिल्ली है और इसके चार लोकल ऑफिस भी हैं, भोपाल, पुणे, कोलकाता और चेन्नई में, जहां पे जो ट्रिब्यूनल है वो अपनी सिटिंग देखता है। कंपोजिशन की बात करें तो जो सैंक्शन स्ट्रेंथ है वो 40 मेंबर्स की है, 20 एक्सपर्ट मेंबर्स होंगे, 20 जुडिशियल मेंबर्स होंगे, एक चेयरमैन होंगे जो होंगे इसके एडमिनिस्ट्रेटिव हेड। वो या तो सर्विंग या retired chief justice of high court होने चाहिए या फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ इंडिया के जज होने चाहिए। ये उनकी मिनिमम क्वालिफिकेशन होगी जो इस बॉडी को चेयर करेंगे। हमारा next article Maya's pit viper के बारे में है। त्रिमरेसोरस मायाई या फिर आप इसे मायास पिट वाइपर बोल सकते हैं। ये सांप की एक नई प्रजाति है जिसे उमरोई मिलिट्री स्टेशन जो कि री-भोई डिस्ट्रिक्ट में है मेघालय के, वहां से अभी हाल ही में डिस्कवर किया गया है। तो ये एक नई प्रजाति है और नई प्रजातियों पर UPSC को थोड़ा सा इंटरेस्ट रहता है। लोकली इसे यू क्लेन के नाम से पुकारा जाता है। ये मेलोवोलेंट या फिर एविल स्पिरिट वाला सांप माना जाता है। मेलोवोलेंट का मतलब भी ऐसा होता है कुछ एविल पावर्स होती हैं इसके पास जो लोगों को नुकसान पहुंचा सकती हैं। किंवदंतियों में, कहानियों में तो ऐसा भी बताते हैं कि ये जो सांप है ये एक बहुत बड़े सांप का रूप ले लेता है और इंसान को निगल जाता है। तो ऐसी कहानियां हैं इस सांप के बारे में, मतलब इसे एविल स्पिरिट वाला माना जाता है, डरावना बताया जाता है। ये बिल्कुल पोप्स पिट वाइपर की तरह ही दिखता है, बस इसकी आंखों का कलर थोड़ा सा डिफरेंट होता है। जो स्नेक है वो 750 मिलीमीटर का बाई लेंथ होता है। जो हर्पेटोलॉजिस्ट हैं उनका ये मानना है कि ये नई स्पीसीज मेघालय, मिजोरम और गुवाहाटी में कॉमन हो सकती है। Now you may have a question कि चलो माना कि एक सांप न्यूज में आ गया तो क्या सांपों पर UPSC इंटरेस्ट लेगी, क्या क्वेश्चन पूछेगी? बिल्कुल पूछ सकती है, क्योंकि उन्होंने पास्ट में भी ऐसा किया है। You have a question. 2010 का ये प्रश्न है, उन्होंने क्वेश्चन पूछा था किंग कोबरा के बारे में। किंग कोबरा एकमात्र ऐसा सांप है जो अपना घोंसला बनाता है, वो ऐसा क्यों करता है, दैट वाज द क्वेश्चन. इसका सही जवाब था कि वो उन घोंसलों में अपने अंडे देते हैं और उसकी सुरक्षा करते हैं जब तक कि उसमें से बच्चे ना निकल जाएं या फिर सांप ना निकल जाए। C was the correct answer. तो कुल मिला के अगर वो किंग कोबरा पे क्वेश्चन पूछ सकते हैं तो ये तो एक नई प्रजाति है जो न्यूज़ में भी है, मतलब एक तो सांप और दूसरा नई प्रजाति। You may have a question on this topic. हमारा नेक्स्ट आर्टिकल अभी जीएम क्रॉप रिसर्च को लेकर कुछ नॉर्म्स को आसान बनाया गया है उसके बारे में है। जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप्स को लेकर अक्सर हम कंसर्न होते हैं, इसको लेकर कई तरीके के रिस्ट्रिक्शंस भी होते हैं। हमें ऐसा लगता है कहीं जेनेटिक मॉडिफिकेशन करके हम कोई ऐसा प्लांट ना तैयार कर दें जो ह्यूमन हेल्थ के लिए नुकसानदेह हो जाए या जो बाकी के प्लांट्स को डिस्टर्ब करना शुरू कर दे। डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक ने अभी हाल ही में एक गाइडलाइन जारी करके रिसर्च के पर्पज से इसमें कुछ सहूलियतें दे दी हैं। रिसर्च को अक्सर तवज्जो दी जाती है कि आप रिसर्चेस वगैरह करिए ताकि पता चल सके क्या फ़ायदे या क्या नुकसान हो सकते हैं किसी भी प्रकार के
जेनेटिकली मॉडिफाइड क्रॉप के। रिसर्चर्स को यहाँ पे एग्जम्पशन दिया गया है कि वो जीन एडिटिंग टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल कर सकते हैं किसी भी प्लांट के जीनोम को मॉडिफाई करने के लिए। इसके पहले दिक्कत क्या थी कि उन्हें ऐसा कुछ भी करने के लिए जीईएसी का अप्रूवल चाहिए होता था, जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी का। अब रिसर्च के पर्पज से ऐसा कोई अप्रूवल रिक्वायर्ड नहीं होगा, मतलब रिसर्चर्स को अब आसानी मिलेगी। हालांकि उसका इस्तेमाल कहाँ और कैसे किया जाए, once that plant was ready या वो तैयार हो गया, उसका अधिकार तो एनवायरमेंट मिनिस्टर ही करेंगे, इस्तेमाल होगा कि नहीं, लेकिन रिसर्च के पर्पज से अब बात बात पे जीईएसी का अप्रूवल नहीं लेना पड़ेगा। यहां पर देखिए आगे बात करते हैं इसी आर्टिकल में, जो डिपार्टमेंट ऑफ बायोटेक है उन्होंने गाइडलाइन में ये कहा कि इससे एक रोड मैप तैयार होगा भारत में research and development further sustainable use को लेकर, जहां पे जीनोम एडिटिंग टेक्नोलॉजीज को लेकर हम थोड़ा और बढ़िया तरीके से काम कर पाएंगे। हम स्पेसिफाई करेंगे कि जो जीन एडिटिंग की टेक्नोलॉजी है उसमें हम बायोसेफ्टी को इंश्योर करें, एनवायरमेंटल सेफ्टी कंसर्न्स को भी संज्ञान में लिया जाए। जीनोम एडिटिंग क्या होती है? देखिए जीनोम क्या होता है, जीनोम कंप्लीट जेनेटिक इन्फॉर्मेशन होती है। जो भी एक ऑर्गेनिज्म है उसकी पूरी जेनेटिक इन्फॉर्मेशन को एक सेट में तैयार कर लिया जाता है, तो उसे ही जीनोम कहा जाता है। जीनोम एडिटिंग क्या होती है? जीनोम एडिटिंग का मतलब यह है कि किस, इसमें देखिए जेनेटिक इंजीनियरिंग का हम इस्तेमाल करते हैं। जेनेटिक इंजीनियरिंग के जरिए हम किसी भी ऑर्गेनिज्म के डीएनए में कोई भी जो डीएनए है उसे इंसर्ट कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं, मॉडिफाई कर सकते हैं, फिर रिप्लेस कर सकते हैं जो उस जीनोम का पार्ट हो। ऐसा किसी लिविंग ऑर्गेनिज्म में हम कर सकते हैं, वो प्लांट का भी हो सकता है और एनिमल का भी हो सकता है। अब यहाँ बात करते हैं जीईएसी की। तो जो जेनेटिक इंजीनियरिंग अप्रेजल कमेटी होती है वो एक स्टैचुरी बॉडी है जो कि कुछ रूल्स के अंडर कंस्टिट्यूट की गई है। इस रूल का नाम बहुत बड़ा सा है, मैं आपके लिए पढ़ देता हूं। That is rules for the manufacture, use, import, export and storage of hazardous micro organisms, genetically engineering organism और सेल्स। 1989 का ये रूल है। इस रूल को नोटिफाई किया गया था एनवायरमेंट प्रोटेक्शन एक्ट ऑफ 1986 के तहत, मतलब तीन साल बाद ये रूल्स नोटिफाई किए गए। ये फंक्शन करता है ministry of environment, forest and climate change के तहत। रूल्स जो हैं उनके अकॉर्डिंग एक जो अप्रेजल होगा, मतलब जो भी एक्टिविटीज हैं जो कि हैजार्डस माइक्रो ऑर्गेनिजम्स या रिकॉम्बिनेंट से रिलेटेड हैं, उनके लिए ये रूल्स एप्लीकेबल होंगे। जो कमेटी है उसे चेयर करते हैं एक स्पेशल सेक्रेटरी या फिर additional secretary of ministry of environment, forest and climate change के लिए। देखिए ये जो जीईएसी है इस पर प्रश्न पूछा जा चुका है। जीईएसी पे प्रश्न आया था 2015 में और बिल्कुल सिंपल सा सवाल पूछा गया था कि ये किसके अंडर में कॉन्स्टिट्यूट किया गया है, and the correct answer was C, environment protection act of 1986। तो जो इंपॉर्टेंट एनवायरमेंटल एक्ट हैं उनके भीतर कौन सी या उनके एजिस में कौन सी बॉडीज बनी हैं वो आपके लिए इंपॉर्टेंट हो जाती हैं, बिकॉज इस नेचर के प्रश्न पास्ट में पूछे गए हैं। हमारा next article people's biodiversity register PBR के बारे में है। कोलकाता पहला मेजर मेट्रोपॉलिटन सिटी बन चुका है जिसने हाल ही में डिटेल्ड पीबीआर तैयार किया। छोटे-छोटे सिटीज में या फिर जो
मेट्रोपॉलिटन एरियाज हैं वहां पे पीबीआर पहले भी बनाए गए हैं, लेकिन किसी बड़े मेट्रोपॉलिटन सिटी ने अपना पीबीआर बनाया हो ऐसा तो पहली बार हुआ है। इसे कोलकाता बायोडाइवर्सिटी मैनेजमेंट कमेटी ने तैयार किया, बीएमसी ने। पीपल्स बायोडाइवर्सिटी रजिस्टर यानी कि पीबीआर, इसमें उस सिटी के या एरिया की बायोडाइवर्सिटी का पूरा खाका होता है, जिसमें flora, fauna, medicinal sources, land use सब कुछ शामिल होता है। यहाँ पे कोई सिटी हो सकती है, जैसे इस मामले में ये पूरा मेट्रोपॉलिटन एरिया है। जो बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी एक्ट है उसमें ये मैंडेटरी किया गया था कि जो भी सेल्फ गवर्निंग इंस्टीट्यूशंस हैं, चाहे वो रूरल एरिया में हो या फिर अर्बन एरियाज में हो, वो एक बीएमसी बनाएंगे, बायोडाइवर्सिटी मैनेजमेंट कमेटी अपने एरिया में। और बीएमसी का ये काम होता है कि वो पीपल्स बायोडाइवर्सिटी रजिस्टर बनाए। बीएमसी को ये काम दिया गया कि वो पीबीआर तैयार करेंगे लोकल लोगों के साथ मिलकर। हालांकि सभी बीएमसीज ने ऐसा किया नहीं है, कुछ नहीं लोकल लेवल पे ऐसा किया भी है। बड़ी मेट्रोपॉलिटन सिटी में पहली बार ये बीएमसी तैयार किया गया कोलकाता में, ठीक है। तो जो बीएमसी है वो इन रिसोर्सेज का कस्टोडियन भी होता है, देखता है अगर कोई इंडस्ट्री इन रिसोर्सेज का इस्तेमाल कर रहा है तो इसका हिस्सा शेयर का, प्रॉफिट का लोकल कम्युनिटी को भी मिले। जो पीबीआर है ये लोगों के जो एड इन ट्रेसिंग चेंजेस, हैबिटेट में जो बदलाव हो रहा है उसको देखते हैं कि वो कैसा हो रहा है, कोशिश करते हैं कि बायोडाइवर्सिटी को कंजर्व करें। हमारा हमारा नेक्स्ट आर्टिकल ड्राफ्ट नोटिफिकेशन के बारे में है, इलेक्ट्रॉनिक वेस्ट मैनेजमेंट को लेकर। ये नोटिफिकेशन अभी हाल ही में जारी की गई और पब्लिक फीडबैक मांगा गया। नोटिफिकेशन आई है ministry of environment, forest and climate change की तरफ से। कई तरीके के इलेक्ट्रॉनिक गुड्स को कवर किया गया है अंडर दिस नोटिफिकेशन, जैसे कि laptop, landline and mobile phones, camera, recorders, music system, microwave, refrigerator, medical equipment, इन सभी नोटिफिकेशंस में स्पेसिफाई किए गए हैं। ई वेस्ट कलेक्शन का टारगेट है, एक कंज्यूमर गुड कंपनी जितना भी सामान प्रोड्यूस करती है उसका 60% वो 2030 तक वापस से कलेक्ट करेंगे और रिसाइकिल करेंगे। ये टारगेट 2024 के लिए 70% और 25 के लिए 80% होगा। रिसाइकिल करने के लिए उन्हें वो सामान वापस चाहिए होगा। वापस लेने के कई सारे तरीके हो सकते हैं। आप एक्सचेंज ऑफर दे दीजिए कि आप अपना पुराना इक्विपमेंट हमको दीजिए, हम आपको डिस्काउंट दे देंगे। या फिर आप ये कह सकते हैं कि जो भी अमाउंट आपने दिया है, जब आप इसे खराब होने के बाद रिटर्न करेंगे तो ये अमाउंट आपको वापस मिल जाएगा। या फिर आप जो ई वेस्ट कलेक्शन सेंटर है वो बना दीजिए कि आप ये सामान अगर फेंकने वाले हैं तो यहाँ लाके जमा कर दीजिए। ऐसे कई सारे तरीके होते हैं जैसे जिसके जरिए आप ई वेस्ट को वापस से कलेक्ट कर सकते हैं रिसाइकलिंग के लिए। ईपीआर सर्टिफिकेट, इसका मतलब होता है एक्सटेंडेड प्रोड्यूसर्स रिस्पॉन्सिबिलिटी, मतलब आपने जो प्रोड्यूस किया है इसके ऊपर आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि इसे सही तरीके से डिस्पोज भी किया जाए। तो सभी को टारगेट दिए जाएंगे, जो टारगेट से ज्यादा कर लेगा उसे मिलेंगे ईपीआर सर्टिफिकेट्स। ये कार्बन क्रेडिट जैसा ही है, और अगर आपने अपना टारगेट पूरा नहीं किया है तो आपको ईपीआर सर्टिफिकेट खरीदने होंगे, और अगर आप दोनों नहीं करेंगे तो पनिशमेंट मिलेगी। पनिशमेंट कितनी होगी ये भी डिसाइड नहीं किया गया है। बाकी इसे मॉनिटर करने का काम सीपीसीबी के पास है, सेंट्रल पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड के पास। प्रश्न आया 2013 में, इम्प्रॉपर या इनडिस्क्रिमिनेट डिस्पोजल अगर पुराने और यूज्ड कंप्यूटर्स का होता है तो उसमें ई वेस्ट के तौर पे क्या निकलेगा और आपको मिले थे सात पॉइंट्स। इसमें चौथे पॉइंट को छोड़ के बाकी सभी शामिल होंगे। So the answer will be B, one two three five and six only. Article है वो सेला मकाक के बारे में है। ये एक नई स्पीसीज है ओल्ड वर्ल्ड मंकी की, जिसे आप सेला मकाक कह सकते हैं। इसे हाल ही में अरुणाचल प्रदेश में रिकॉर्ड किया गया। सेला माउंटेन पास है ना वहां पे, जहां पे टनल भी बन रही है, सेला टनल, उस लोकेशन में इसे देखा गया है। दैट इज रीजन कि इसे नाम दिया गया है सेला मकाक। इसे एक्सपर्ट्स की एक टीम ने एनालाइज किया जो जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया से बिलोंग करती थी। यूनिवर्सिटी ऑफ कलकत्ता की भी टीम इसमें शामिल रही। सेला मकाक सिनिका स्पीसीज से बिलोंग करता है जो कि मकाका ग्रुप का एक जीव है। ये अदर मेंबर जो इस फैमिली के हैं उनसे थोड़ा सा अलग हो जाता है इसके कॉलर हेयर की वजह से, जो बाल इसके गले के पास हैं, फर्दर मजल जो थूथन के पास इसका एरिया है, और सेला मकाक में चिन विस्कर्स की भी कमी है, जो चिन के पास मूछें होती हैं वो भी नहीं है। ठीक है, फर्दर देखिए जो हैबिटेट है, जो फाइलोजेनेटिक एनालिसिस है वो ये रिवील करता है कि जो सेला मकाक है वो ज्योग्राफिकली सेपरेट हो गया अरुणाचल मकाक से, मकाका मुंजाला जिसे आप कहते हैं, सेला माउंटेन पास की वजह से। सेला माउंटेन पास ने एक बैरियर की तरह काम किया, इसीलिए दोनों जो प्रजातियां हैं वो डिफर कर गई, अलग-अलग हो गई और दोनों के कैरेक्टरिस्टिक्स में भी थोड़े बहुत चेंजेस आ गए। यहाँ पर देखिए जो माउंटेन पास है उसने एक बैरियर की तरह काम किया। लगभग दो मिलियन सालों तक दोनों प्रजातियां आपस में एक रिस्ट्रिक्टेड एरिया में रही, माइग्रेट नहीं कर पाई, एंड that is the reason कि जो कैरेक्टरिस्टिक है वो डिफरेंट रहे। फाइलोजेनेटिक का मतलब ये होता है कि कोई भी जीव जो धीमे-धीमे इवोल्यूशन के साथ डेवलप होता है उसमें कुछ डाइवर्सिफिकेशंस आ जाते हैं, तो इसका मतलब होता है फाइलोजेनेटिक। तो फाइलोजेनेटिक का हम एनालिसिस करते हैं और देखते हैं कि कौन सा जीव किस प्रकार से इवॉल्व हुआ है। कैरेक्टरिस्टिक की बात करते हैं तो जो सेला मकाक है ये अरुणाचल मकाक से काफी ज्यादा मिलता जुलता है, हालांकि ऑब्वियस सी बात है कुछ डिफरेंसेस तो डेफिनेटली हैं। हैवी बिल्ड शेप है सेला मकाक का और इसकी पूरी बॉडी पर आपको बहुत लंबे बाल दिखेंगे जो उतने लंबे आपको अरुणाचल मकाक में नहीं मिलेंगे। जो सेला मकाक है कुछ मॉर्फोलॉजिकल ट्रेट्स भी थोड़े से अलग है। एग्जाम्पल के तौर पे जो सेला मकाक है उसका चेहरा आपको हल्का पीला दिखेगा, जो बॉडी का पार्ट है वो ब्राउन कलर का है, जबकि अरुणाचल मकाक जो है उसका चेहरा आपको डार्क मिलेगा और डार्क ब्राउन कोट उसके बॉडी के शरीर पर भी मिलेगा। सेला मकाक की पूंछ बाकी मकाक की तुलना में लंबी है, जैसे कि Tibetan macaque, Assamese macaque, Arunachal macaque, white cheek macaque, लेकिन छोटी है बोनेट मकाक और टॉक मकाक की तुलना में। थ्रेट्स की बात करें तो ये उस एरिया में जहां पे रहते हैं वहां क्रॉप्स को काफी नुकसान पहुंचाते हैं, एंड दैट इज द रीजन कि मैन वाइल्ड लाइफ कॉन्फ्लिक्ट में कई दफा इनकी जान चली जाती है। जूलॉजिकल सर्वे ऑफ इंडिया की बात करते हैं, शॉर्ट में आप इसे कहते हैं जेड एस आई। ये सबऑर्डिनेट ऑर्गेनाइजेशन है ministry of environment and forest का, जिसे एस्टैब्लिश किया गया प्राइमरली 1916 में। ये फ्यूनिस्टिक सर्वे के लिए नेशनल सेंटर की तरह काम करता है। जानवरों को सर्वे किया जाता है और देखा जाता है कि ऐसे कौन से रिसोर्सेस वगैरह हैं जिनको एक्सप्लोर किया जा सकता है नॉलेज के एडवांसमेंट के लिए। ये रिच फॉनल डाइवर्सिटी को कंट्री में एक्सेप्शनली जो रिच है उसे डिटेक्ट करते हैं, ढूंढते हैं, रिसर्च करते हैं। इसका हेडक्वार्टर है कोलकाता में और 16 रीजनल स्टेशंस भी हैं। नेक्स्ट आर्टिकल मनी स्पाइडर के बारे में है। It's about money spider. जो मनी स्पाइडर है इसे कॉमनली यूरोपियन घास के मैदानों में देखा जाता है, भारत में नहीं मिलते थे, लेकिन हाल ही में जो मुथंगा रेंज है वेनाड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की, वहां पे for the first time money spider को डिटेक्ट किया गया, वहां देखा गया, रिपोर्ट किया गया। Money spider family of dwarf spider से बिलोंग करता है। इनके जो फीमेल होते हैं वो तीन मिलीमीटर और जो फीमेल होती हैं वो चार मिलीमीटर लंबी होती हैं, मतलब फीमेल मेल की तुलना में ज़्यादा लंबी होती हैं। जो फीमेल्स होती हैं वो ट्रायंगुलर वेब बनाती हैं ड्राई ट्विक्स यानी कि जो सूखी लकड़ियां होती हैं उनके बीच में, जबकि मेल्स जो हैं वो पत्तियों में छुप के रहते हैं। कई दफ़ा आपको एक फीमेल स्पाइडर का जो वेब है उसमें दो या उससे ज़्यादा मेल मिल जाएंगे। दोनों ही सेक्सेस जो हैं मेल फीमेल वो डार्क ब्राउन कलर के होते हैं और उनपे इरेगुलर सिल्वर पैचेस मिलते हैं। न्यूमरस फाइन ब्लैक स्पाइंस या ऑलिव ग्रीन लेग्स देखने को मिलेंगे इस स्पाइडर में। सिग्निफिकेंट इसलिए डिस्कवरी बिकॉज इनकी छह स्पीसीज पाई जाती हैं, जिनमें से भारत में तो एक भी नहीं मिलती थी। For the first time Bharat में एक स्पीसीज को डिटेक्ट किया गया। पहली बार इनके जीनस को इंडिया में रिपोर्ट किया गया है। दैट इज द रीजन कि इस फाइंडिंग को लेकर जो भी रिसर्चर्स हैं वो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टेड हैं। वेनाड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी की बात करते हैं, केरला में लोकेटेड है, पॉइंट नंबर वन याद रखना है। इंटीग्रल पार्ट है नीलगिरी बायोस्फीयर रिजर्व का। वेनाड वाइल्ड लाइफ सेंचुरी को स्टैब्लिश किया गया 1973 में। Kabini river, Kabini river actually में ट्रिब्यूटरी है कावेरी नदी की, वो इसी सेंचुरी से होके गुजरती है। यहाँ मिलते हैं आपको कई सारे जीव, आप चाहें तो मैं उनके नाम ले लेता हूँ, इतने वैसे आपको याद तो नहीं रहेंगे। Those are elephant, gaur, tiger, panther, sambar, spotted deer, barking deer, wild boar, sloth bear, Nilgiri langur, bonnet macaque, common langur, wild dog, common otter, Malabar giant squirrel और कुछ मैमल्स भी। तो मैंने नाम ले लिए हैं, आपको इतने सारे तो याद नहीं रहेंगे, कुछ याद रह जाए तो ठीक है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल कोल गैसिफिकेशन के बारे में है। मिनिस्ट्री ऑफ कोल ने भी हाल ही में नेशनल मिशन डॉक्यूमेंट प्रिपेयर किया है, जहां पे 2030 तक हम 100 मिलियन टन के कोल गैसिफिकेशन का टारगेट रखते हैं। कोल को अगर जलाया जाए तो बहुत ज़्यादा पोल्यूशन निकलता है, तो कोल एक ऐसा सोर्स है जो एनवायरनमेंट के लिए फ़ायदेमंद तो कतई नहीं है, लेकिन अगर हम इसमें से गैस एक्सट्रैक्ट करके उसका इस्तेमाल करें तो एनर्जी सोर्स ज़्यादा एफिशिएंट होगा और एनवायरनमेंट के लिए कम हार्मफुल होगा। कोल गैसिफिकेशन एक ऐसी प्रक्रिया है जिसमें हम जो कोल है उसे पार्शियली ऑक्सीडाइज करते हैं एयर, ऑक्सीजन या स्टीम के साथ। थोड़ा और आसान करता हूं, यहां पे हम कोल को वाटर और ऑक्सीजन के साथ जलाते हैं एक कंट्रोल्ड एटमॉस्फेयर में, जहां पे प्रेशर टेम्परेचर को कंट्रोल किया जाता है और उसी के बेसिस पे इसे जलाया जाता है। इसके जलने के दौरान हमें मिलती है सिन गैस। सिन गैस का मतलब है सिंथेटिक गैस, एक ऐसी गैस जिसे हम लैब में बना रहे हैं। इस सिन गैस में होती है C O plus H two, दोनों ही अच्छे सोर्स हो जाते हैं एनर्जी के लिए। बाद में हम सिन गैस को क्लीन करके इस्तेमाल कर लेते हैं। यहाँ पर हम एक तो इस गैस का इस्तेमाल कर लेते हैं, दूसरा मीथेन और बाकी की जो गैसेस निकलती हैं उन्हें भी एनर्जी के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है। China biggest number of coal gasification project अपने पास रखता है। जो भी उनका कोल का कंजम्पशन होता है उसका पाँच परसेंट वो गैसीफायर्स में इस्तेमाल करते हैं।
यूएस भी कुछ कोल गैसिफिकेशन प्लांट्स इस्तेमाल करता है। कई सारे फायदे होते हैं। हम इसके जरिए इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस कर सकते हैं, केमिकल प्रोडक्ट और फर्टिलाइजर्स भी बना सकते हैं। हाइड्रोजन जो हमें कोल गैसिफिकेशन से मिलता है वो एक क्लीन सोर्स बन जाता है हमारे लिए एनर्जी का। फर्दर हम इसके माध्यम से अमोनिया बना सकते हैं और हाइड्रोजन इकोनॉमी को एम्पावर कर सकते हैं। मीथेन और नेचुरल गैस जो हमें यहाँ से मिलती है कोल गैसिफिकेशन से, उसे हम लिक्विड नेचुरल गैस एलएनजी में कन्वर्ट कर सकते हैं। कंसर्न की बात यह है कि ये पूरी प्रक्रिया बहुत ज़्यादा वाटर इंटेंसिव होती है। Further water contamination, land subsidence और वेस्ट वाटर को सेफली डिस्पोज करने के चैलेंजेस भी बने रहते हैं। हमारा next article community forest resource के बारे में है। छत्तीसगढ़ भी हाल ही में ऐसा दूसरा राज्य बन गया है जिसने कम्युनिटी फॉरेस्ट रिसोर्स को विलेजेस का राइट बना दिया गया है इनसाइड नेशनल पार्क। मतलब जो नेशनल पार्क हैं उनके भीतर भी जो कम्युनिटी फॉरेस्ट रिसोर्स हैं उनके रिसोर्सेज को एक्सेस कर पाएंगे जो लोकल लोग हैं, जो विलेजर्स हैं वो। यहाँ पे आपके लिए मैं एक सवाल भी ड्रॉप करता हूँ, अगर छत्तीसगढ़ ऐसा करने वाला दूसरा राज्य है तो पहला राज्य कौन सा है? इसका जवाब आप मुझे कमेंट बॉक्स में दीजिएगा। क्या होते हैं कम्युनिटी फॉरेस्ट रिसोर्स? देखिए, कम्युनिटी फॉरेस्ट रिसोर्स आपको कम्युनिटी फॉरेस्ट रिजर्व से मिलते हैं। कम्युनिटी फॉरेस्ट रिजर्व की अगर बात करते हैं तो ये कॉमन फॉरेस्ट होते हैं जिन्हें ट्रेडिशनली परंपरागत रूप से प्रोटेक्ट और कंजर्व किया जाता रहा है कुछ पार्टिकुलर कम्युनिटीज के द्वारा। वो उन रिसोर्सेज का इस्तेमाल करते रहे और उस पूरे फॉरेस्ट को कंजर्व करते रहे। जो कम्युनिटी है वो अक्सर इन रिसोर्सेज को इस्तेमाल करती थी ट्रेडिशनल और कस्टमरी बाउंड्रीज में जो भी विलेजेस के आता था रिसोर्स उसको फर्दर सीजनल यूज किया जाता था। वहाँ जो भी ज़मीन होती थी, जो पास्टोरलिस्ट कम्युनिटीज होते थे वो थोड़ा बहुत अनाज वगैरह भी उगा लेते थे, बट जो भी किया जाता था ऐसे किया जाता था कि फॉरेस्ट को नुकसान ना पहुंचाया जाए। कम्युनिटी फॉरेस्ट रिसोर्स की अगर हम बात कर रहे हैं, इस संबंध में अधिकार होते हैं क्या? बिल्कुल अधिकार होते हैं। कम्युनिटी फॉरेस्ट रिसोर्सेज के अधिकारों को लेकर scheduled tribes and other traditional forest dwellers recognition of forest right act, जिसे आप आम बोलचाल की भाषा में फॉरेस्ट राइट एक्ट या फिर एफआरए भी बोलते हैं, इसके section 3 clause 1 sub clause I में ये दिया गया है कि लोकल कम्युनिटीज को फॉरेस्ट या कम्युनिटी फॉरेस्ट रिसोर्सेज की एक्सेस होनी चाहिए। ये कानून रिकॉग्नाइज करता है जो विलेजर्स हैं, लोकल कम्युनिटी के लोग हैं, उनके राइट्स को कि वो कम्युनिटी फॉरेस्ट रिसोर्सेज को प्रोटेक्ट, रीजनरेट और कंजर्व या मैनेज कर सकते हैं। ये राइट उन्हें ये भी अलाउ करता है कि वो इस संबंध में कानून भी बना सकते हैं। ये अधिकार उन्हें इसी कानून के सेक्शन 5 के तहत मिलता है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल हसदेव फॉरेस्ट के बारे में है। हाल ही में कांग्रेस के जो लीडर हैं राहुल गांधी जी, उन्होंने अपना डिसएग्रीमेंट एक्सप्रेस किया छत्तीसगढ़ की सरकार के एक डिसीजन पे। ध्यान दीजिएगा कि छत्तीसगढ़ में कांग्रेस पार्टी की ही सरकार है, तो उन्होंने अपनी ही पार्टी के एक राज्य में बनी हुई सरकार का विरोध करते हुए ये कहा कि जो हसदेव फॉरेस्ट के एरिया में कोल माइनिंग को अलाउ किया गया है, ये गलत है। इसी रेफरेंस में हसदेव फॉरेस्ट न्यूज में आया। बात करते हैं, ये काफी बड़ा फॉरेस्ट है, फ्रेगमेंटेड नहीं है। सबसे खास बात यह है कि कॉम्पैक्ट फॉरेस्ट है। जो नदर्न पार्ट है छत्तीसगढ़ का, वहां पर ये फॉरेस्ट आपको देखने को मिल जाएगा। ये छत्तीसगढ़ का मैप है, यहाँ पर ये हसदेव फॉरेस्ट का पूरा एरिया है, ठीक है। इसे आप हसदेव अरण्य भी बोल सकते हैं। अरण्य का मतलब फॉरेस्ट ही होता है। यहाँ पे काफी अच्छी बायोडाइवर्सिटी है और कोल डिपॉजिट भी है। तो कोल डिपॉजिट के चक्कर में पड़ेंगे तो बायोडाइवर्सिटी तो प्रिजर्व रहने से बची। कोबरा, सुजापुर, सरगुजा, ये जो डिस्ट्रिक्ट्स हैं जहाँ पे काफ़ी अच्छी ट्राइबल पॉपुलेशन भी है, उसी के एम्बिट में, उसी के एरिना में ये हसदेव फॉरेस्ट आता है। हसदेव एक नदी है जो महानदी की ट्रिब्यूटरी भी है, वो इस फॉरेस्ट एरिया से होके गुजरती है और उसी के नाम पर इस फॉरेस्ट ने अपना नाम भी अटेन किया है। ये काफ़ी अनफ्रेगमेंटेड और बड़ा फॉरेस्ट है जो सेंट्रल इंडिया में पाया जाता है। यहाँ पे हमें बहुत पुराने साल के पेड़ मिल जाते हैं और टीक का जंगल भी मिल जाता है। नेक्स्ट आर्टिकल रेड सैंडर्स के बारे में है, यानी कि लाल चंदन की लकड़ी। Revenue intelligence, directorate of revenue intelligence ने अभी हाल ही में 14.63 मिलियन टन रेड सैंडर्स को रिकवर किया है, जिसकी कीमत 11.70 करोड़ बताई जा रही है। ऑपरेशन रक्त चंदन के माध्यम से इसे कैप्चर किया गया है। जो स्पीसीज है ये इंडिया की एंडेमिक है, भारत में ही पाई जाती है। मैं आपको बता दूं कि चंदन की लकड़ी सामान्यतः सुगंधित होती है, लेकिन रेड सैंडर्स में महक नहीं होती, ये सुगंधित लकड़ी नहीं होती, लेकिन इसकी बहुत सारी मेडिसिनल वैल्यू होती है। फर्दर इसके द्वारा कई सारे जो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स हैं उनको भी बनाया जाता है। आपने पुष्पा मूवी देखी होगी। पुष्पा मूवी में एक शुरुआत होती है जापान से। जापान में कोई एक व्यक्ति किसी को एक गिफ्ट दे रहा होता है, एक म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट। उसी स्टोरी को फिर खींच के लाया जाता है इंडिया में कि ये इंस्ट्रूमेंट बना कैसे। तो म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स को बनाने में रेड सैंडर्स का मैसिव स्केल पे इस्तेमाल किया जाता है। That's why काफ़ी वैल्यूएबल भी हो जाता है। ईस्टर्न घाट के रीजन में मेनली ये उगता है। एंडेमिक है इंडिया का। आंध्र प्रदेश के कुछ हिस्सों में आपको मेजरली ये मिलेगा। ये रॉकी, डिग्रेडेड और फैलो लैंड पे मिलता है, जहां पे रेड सॉइल होती है, हॉट और ड्राई क्लाइमेट होता है। आईयूसीएन रेड लिस्ट में ये इंडेंजर्ड है, साइट्स के अपेंडिक्स 2 में है, वाइल्ड लाइफ प्रोटेक्शन एक्ट ऑफ 1972 के शेड्यूल 2 में है। रिच ह्यू और थेरेपेटिक प्रॉपर्टीज की वजह से इसे अक्सर काटा जाता है। एशिया, पार्टिकुलरली चाइना में, कई सारे अन्य देश हैं इंक्लूडिंग जापान, वहाँ पे इसकी काफ़ी ज़्यादा मांग होती है कॉस्मेटिक्स, मेडिसिनल प्रोडक्ट्स और फर्नीचर के लिए। रेड सैंडर्स को एक्सपोर्ट किया जाए इंडिया में ये प्रोहिबिटेड है। और जो रेड सैंडर्स आपने उगाया है फॉरेस्ट लैंड पे, सॉरी एग्रीकल्चर लैंड पे, आप केवल उसे ही एक्सपोर्ट कर सकते हो। जंगल का काट के एक्सपोर्ट नहीं होता, बट इसकी इलीगल कटिंग की जाती है और एक्सपोर्ट भी किया जाता है। उस मूवी में तो इसे बहुत अच्छी तरीके से एक्सप्लेन करके दिखाया गया है कि कैसे इलीगल तरीके से इसका एक्सपोर्ट किया जाता है। इनफैक्ट इसके कार्टल्स होते हैं इसके एक्सपोर्ट के लिए, because ये काफ़ी महंगा होता है, वैल्यूएबल होता है।
जो नेक्स्ट आर्टिकल हम डिस्कस करेंगे वो है रिगार्डिंग सस्टेनेबल सैंड मैनेजमेंट। तो एक ना यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम, आपने यूनेप के बारे में आप सभी जानते हो, तो यूनेप के द्वारा एक रिपोर्ट निकाली गई, उसका नाम क्या था? Sand and sustainability 10 strategic recommendations to avert a crisis. तो कहीं ना कहीं सैंड को हमारे जो सस्टेनेबिलिटी है उसके साथ लिंक किया गया। आप जैसा कि जानते हो हमारे जैसे ना एसडीजी गोल्स भी हैं, हमें 2030 तक अचीव करने हैं, राइट, जो 17 हमारे पास गोल्स हैं, तो उनके साथ किस तरह से सैंड रिलेशन में आता है, ये पर्टिकुलर चीज़ें इस रिपोर्ट के द्वारा दी गई। और आप जानते हो कि UPSC हमेशा इस तरह के क्वेश्चन पूछता है कि कौन सा पर्टिकुलर रिपोर्ट किसके द्वारा रिलीज़ करी गई, तो ये आप जान गए हो अब कि यूनेप ने रिलीज़ करी है क्या, सैंड एंड सस्टेनेबिलिटी रिपोर्ट या सस्टेनेबल सैंड मैनेजमेंट के रिगार्डिंग। रिपोर्ट के अंदर क्या एम्स थे कि पूरे वर्ल्ड के अराउंड किस तरह से हम सैंड का एक्सट्रैक्शन हो रहे हैं, उसका यूज़ क्या हो रहा है, उसके रिगार्डिंग अवेयरनेस जनरेट करना। और एक्चुअल में देखो अगर बात करें ना तो देखो एक तो वाटर हो गया, ठीक है, एक वाटर को हम काफ़ी ज़्यादा एक्सप्लॉइट करते हैं, उसके साथ ही ऐसा इस रिपोर्ट में बोला गया है कि वाटर के बाद जो हमारा सैंड होता है, this is the second most, second मतलब सैंड के साथ कुछ और रिसोर्सेज भी, ये second most exploited natural resource है। तो हम वाटर की तो देखो बात करते रहते हैं कि वाटर की बहुत एक्सप्लॉइटेशन होगी, पर सैंड की भी एक्सप्लॉइटेशन का जिक्र करना बहुत इंपॉर्टेंट है। उसके साथ ही पॉलिसी मेकर्स को किस तरह से एक तरह से ना हम उनको अवेयर करवा पाएँ कि क्या-क्या इश्यूज फेस किए जा रहे हैं, किस तरह से इनको ठीक किया जा रहा है, साथ ही साथ डिफरेंट जो सेक्टर्स हैं वो किस तरह से उनके कॉमन गोल्स होने चाहिए ताकि इसके कॉरस्पॉन्डिंग जो गवर्नेंस है, जो मैनेजमेंट है, उसको इम्प्रूव किया जा पाए, और साथ ही साथ कुछ नए और इनोवेटिव सोल्यूशंस लेके आने चाहिए ताकि जो लैंड, सॉरी सैंड का है सस्टेनेबल यूज़ किया जा पाए। तो ये पर्टिकुलर एम था इस रिपोर्ट का। और ज-, और जैसा हमने अभी डिस्कस किया, वाटर के बाद सैंड हो गया, ग्रेवल हो गया, क्रश स्टोन हो गया, these are the second most exploited natural resource. तो ये पर्टिकुलर जो डेटा होता है ना इस तरह की रिपोर्ट्स का, अगर आप अपने मेंस के आंसर्स में कोट कर सकते हो तो बहुत अच्छा रहेगा। उसके साथ ही प्रीलिम्स में भी ऐसे फैक्ट्स आपसे पूछे जा सकते हैं। रिपोर्ट ने यह भी मेंशन किया है कि जो नियरली, अ, इसका यूज़ है सैंड रिसोर्सेज का, वो ट्रिपल हो चुका है पिछले 20 सालों में, राइट, और 40 to 50 billion metric ton per year है, तो बहुत एक हैवी नंबर है ये, राइट। उसके साथ ही अगर थोड़ा सैंड के बारे में जानने की कोशिश करें तो सैंड का देखो, जो मैं बात कर रहा था ना सस्टेनेबिलिटी के साथ, तो सस्टेनेबिलिटी मतलब सस्टेनेबल जो एसडीजी गोल्स हैं हमारे, जो 2030 तक हमें अचीव करने हैं, तो सैंड को एक इंपॉर्टेंट मटेरियल माना गया है इन एसडीजी गोल्स को अचीव करने के लिए। तो कहीं ना कहीं देखो ना इसके बहुत सारे इनडायरेक्ट हो सकते हैं, चाहे आप पॉवर्टी के साथ लगा लो, हेल्थ के साथ लगा लो, तो सैंड कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली इन सभी एसडीजीज के अंदर एक सिग्निफिकेंट चीज़ को कंट्रीब्यूट करता है। इन्वायरमेंट फैक्टर्स आप जानते हो, land under water, land on earth, मतलब जो लैंड के ऊपर जो होता है, लाइफ ऑन लैंड होता है, लाइफ ऑन अंडर वाटर होता है, वहाँ पर भी इंपॉर्टेंट आ जाता है। सोशल वैल्यू है इसकी, इकोनॉमिक वैल्यू है, ये सारी चीज़ें सैंड के साथ रिलेटेड है। और सैंड और क्ले के अंदर जब हमने ज्योग्राफी पढ़ी थी तब भी ये चीज़ डिफरेंस हमने जाना था कि सैंड के पार्टिकल्स किस तरह से होते हैं, वो आपस में स्टिक नहीं करते जब वो गीले हो जाते हैं, ठीक है ना। और काफ़ी ग्रैनुलर, मिनरल ग्रैनुलर मटीरियल होता है इसके अंदर। उसके अलावा कुछ और डेटा पॉइंट्स भी कि कितना इसका ना वेट कितना होता है वो भी आप यहाँ पे देख सकते हो। बहुत सारे नेचुरल सोर्सेज भी होते हैं, रॉक क्वेरीज हो गया one of the most important source. उसके अलावा टेरिस्टेरियल सैंड डिपॉजिट हो गया, रिवराइन एंड लैकोस्टाइन एनवायरनमेंट, ठीक है, जो जैसे ना मतलब कि जैसे एंशिएंट लेक्स होती हैं, ठीक है, एंशिएंट लेक्स के हमें बॉटम्स के ऊपर जो सेडिमेंट्री रॉक की फॉर्मेशन होती है उसके थ्रू हमें सैंड मिल सकती है, बीच के ऊपर हमें सैंड देखने को मिलती है, मेरीन एनवायरनमेंट, तो ये डिफरेंट डिफरेंट ना नेचुरल सोर्सेज हो जाते हैं हमारे पास सैंड के। उसके साथ ही देखो एक चीज़ आती है ऑल्टरनेटिव सैंड या फिर मैन्युफैक्चर्ड सैंड। देखो एक तो हमने पढ़ा नेचुरल सैंड के बारे में, जो अभी हमने ना डिस्कस किया डिफरेंट डिफरेंट, चाहे वो रॉक क्वेरीज हुआ, टेरेस्ट्रियल सैंड डिपॉजिट हुआ, रिवर राइन या फिर ना लेकोस्ट्राइन एनवायरनमेंट पढ़ा, बीच सिस्टम पढ़ा, ये सारे क्या हैं, ये नेचुरल सोर्सेज ऑफ सैंड है या नेचुरल सैंड है। पर जब हम बात कर लेते हैं ऑल्टरनेटिव सैंड की या मैन्युफैक्चर्ड सैंड की, ये उस तरह की सैंड होती है जो नेचुरल सोर्सेज के अलावा किसी और चीज़ से प्रोड्यूस करी जाए। जैसे मान लो कि हो गया प्रोसेसिंग से हो गया, यहाँ और भी स्टेप्स दे रखे हैं, सेपरेशन, वॉशिंग, क्रशिंग, स्क्रबिंग, इनके द्वारा करी जाती है। और इसकी मेजरली तीन क्लासिफिकेशन होती है, जैसे कि कि हमारे इंडस्ट्रियल एंड एक्सट्रैक्टिव जो प्रोसेसेस होते हैं उनका कोई बाय प्रोडक्ट हो, ठीक है। इसमें एक चीज़ आपको ध्यान में रखनी है, दैट इज़ ओ सैंड, ठीक है, ओर सैंड भी इसको बोलते हैं। तो जो ओ सैंड होती है ना वो एक तरह का प्रोसेस्ड सैंड होती है, ठीक है। तो जो मिनरल ओल्स के जो बाय प्रोडक्ट्स होते हैं उनके द्वारा ये करी जाती है। उसके अलावा और भी एग्जाम्पल जैसे ब्लास्ट फर्नेस स्लैग हो गया, ठीक है। तो ये पर्टिकुलर एग्जाम्पल्स भी हमारे ऑल्टरनेटिव सैंड या मैन्युफैक्चर्ड सैंड के हो सकते हैं। उसके साथ ही क्रश्ड रॉक सैंड भी हो सकता है या फिर रिसाइकल्ड फाइन एग्रीगेट RFA भी ऑल्टरनेटिव या मैन्युफैक्चर्ड सैंड के हो सकते हैं। पर कहीं ना कहीं हम ना देखो डिस्कस क्या कर रहे हैं, हम डिस्कस कर रहे हैं सस्टेनेबिलिटी, सैंड की सस्टेनेबिलिटी। तो कहीं ना कहीं हमें अगर सैंड के जो मैनेजमेंट है उसको सस्टेनेबल बनाना है तो कहीं ना कहीं आप एक चीज़ तो नोटिस कर रहे होंगे ना कि करंटली हम डेफिनेटली बहुत ही ख़राब ढंग से इसको यूज़ कर रहे होंगे। और जैसा मैंने आपको बताया भी कि वाटर रिसोर्सेज के बाद ये सेकंड मोस्ट एक्सप्लॉइटेड है, ठीक है। तो इसके पीछे का एक बार ना रीज़न समझ लेते हैं कि ऐसा अनसस्टेनेबल मैनेजमेंट आखिर है क्यों। तो देखो इसके अंदर जैसे कि इलीगल माइनिंग हमें बहुत देखने को मिलती है, ठीक है। तो जब माइनिंग जब इलीगल होगी तो डेफिनेटली वो अनसस्टेनेबल तरीका ही हुआ। उसके साथ ही हमारा प्रॉपर जो रिसर्च एंड डेवलपमेंट इस चीज़ के रिगार्डिंग नहीं है कि कितनी हमें क्वांटिटी किस तरह से एक्सट्रैक्ट करनी है, कितना यूजेज होना चाहिए, राइट। कोई पॉलिसीज़ में आपस में कोहेरेंस नहीं है कि पॉलिसीज़ काफ़ी हैफेजर्डली बनाई जा रही हैं इस चीज़ के अंदर। साथ ही साथ कितने कौन सी क्वालिटी के सैंड रिसोर्सेज कहाँ पर हैं, कितनी डिस्ट्रीब्यूशन है, कितने कॉरस्पॉन्डिंगली हाई डिमांड होती है, तो जितनी हमें हमारे हमारे पास ना हम उसको एक्सट्रैक्ट कर पा रहे हैं उससे ज़्यादा डिमांड होती है। उसके साथ ही सैंड एज अ मिनरल की हमारे पास हमें वैल्यूएशन उसकी लो है, ठीक है ना। और साथ ही साथ जो अभी ऑल्टरनेट सैंड पड़ा ना या मैन्युफैक्चर्ड सैंड पड़ा, उसका जो अडॉप्शन है वो बहुत ही कम है। तो most of the sand that is used वो कौन सी होती है, नेचुरल सैंड। अगर हम कहीं ना कहीं देखो ऑल्टरनेटिव सैंड या मैन्युफैक्चर्ड सैंड की तरफ मूव कर जाएंगे ना, तो शायद हो सकता है कि ये जो हम सैंड को इतना ज़्यादा एक्सप्लॉइट कर रहे हैं नेचुरल सैंड को, उसके एक्सप्लॉयटेशन को कम किया जा पाए, राइट। तो ये था रिगार्डिंग सस्टेनेबल सैंड मैनेजमेंट, क्या इश्यूज थे वो भी पढ़े, एंड क्या इस रिपोर्ट पर्टिकुलर रिपोर्ट जो यूनाइटेड नेशन एनवायरनमेंट प्रोग्राम के द्वारा निकाली गई, that is sand and sustainability, उसके अंदर क्या लिखा गया है ये भी हमने अच्छे से डिस्कस कर लिया। नेक्स्ट आर्टिकल है mother nature a living being with legal entity said by Madras high court. देखो आप ना मदर नेचर के बारे में जानते हो, राइट। अब मदर नेचर भी देखो कितना ज़्यादा एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है मदर नेचर का, तो कहीं ना कहीं इस मदर नेचर को प्रोटेक्ट करना एक जिम्मेदारी बनती है या नहीं बनती? बिल्कुल बनती। और यही चीज़ ना मद्रास हाई कोर्ट ने बोली है। मद्रास हाई कोर्ट ने ना एक तरह का लीगल एंटिटी स्टेटस दिया हुआ है नेचर को, कि ये ये नेचर भी ना अलग से एक तरह की लीगल एंटिटी है। जैसे ना कोई भी कंपनी होती है वो एक तरह की लीगल एंटिटी हो सकती है, राइट। उसी तरह से मदर नेचर को भी एक लीगल एंटिटी का स्टेटस दे दिया गया है, ताकि जो स्टेट्स हो गए, ठीक है ना, स्टेट गवर्नमेंट, सेंट्रल गवर्नमेंट इस मदर नेचर को प्रोटेक्ट कर पाएँ। ये ऐसा किसने बोला है? मद्रास हाई कोर्ट ने। और इन्होंने एक पर्टिकुलर जूरिस्डिक्शन को इन्वोक किया है। उसका क्या मतलब है? पेरेंट्स पैट्री जूरिस्डिक्शन। देखो ये एक ना लैटिन वर्ड है, इसका मतलब होता है पेरेंट ऑफ द नेशन. देखो मैं समझाता हूँ क्या मतलब है इसका। देखो जैसे मान लो कोई हो सकता है कि कोई स्टेट हो गया या इवन ना कोई जैसे कोर्ट हो गया, तो कोर्ट क्या होता है एक तरह का, जब वो प्रोटेक्टिव रोल अपना ले, प्रोटेक्टिव रोल मतलब चाहे अपने सिटीजन्स के ऊपर हो या फिर जो भी उसके अंदर जुरिस्डिक्शन के अंदर सब्जेक्ट्स होते हैं। जैसे इस पर्टिकुलर केस के अंदर जो इन्वायरमेंट है या जो मदर नेचर है वो उसकी जुरिस्डिक्शन के अंदर आया ना, तो एक तरह का पेटर्नल हो गया या प्रोटेक्टिव रोल आप कह लो, प्रोटेक्टिव रोल कोर्ट के द्वारा अपनाया गया ताकि इंश्योर किया जा पाए कि मदर नेचर को प्रोटेक्ट किया जा पाए। और इस प्रोटेक्शन के लिए क्या किया, उनको एक लीगल एंटिटी का स्टेटस दे दिया। इस चीज़ का मतलब होता है पेरेंट्स पेट्री जूरिस्डिक्शन। लैटिन वर्ड है, अगर प्रीलिम्स में पूछा जाएगा तो आपको ये ध्यान रखना है कि एक तरह का ये पेरेंट ऑफ द नेशन के लिए स्टैंड होता है। इसके पहले भी देखो 2017 में भी उत्तराखंड हाई कोर्ट ने गंगा और यमुना रिवर को इस तरह का स्टेटस दिया था, पर सुप्रीम कोर्ट ने उसको फर्दर ओवर रूल कर दिया था। फिर 2018 में भी उत्तराखंड हाई कोर्ट ने एनिमल किंगडम को इस तरह का स्टेटस दिया था लीगल एंटिटी का, ठीक है ना। तो जब लीगल एंटिटी एक तरह से दे दी जाती है ना, तो एक तरह की ऑब्लिगेशन बन जाती है सामने वाले के ऊपर कि आपको इस चीज़ को प्रोटेक्ट करना है, मतलब करना है, ठीक है, सिर्फ ऐसे बोलने के लिए नहीं है, यहाँ लीगल एंटिटी का स्टेटस उनको मिल चुका है। तो यही है कि नेचर के भी अपने, मदर नेचर के भी अपने कुछ राइट्स होंगे, अपनी ड्यूटीज़ होंगी, अपनी कुछ लाइबिलिटीज़ होंगी। जैसे कि हमारे ऊपर कुछ राइट्स हैं, हमारी कुछ ड्यूटीज़ हैं, उसी तरह से मदर नेचर को भी मतलब उनके भी कुछ राइट्स हैं कि, कि जो आम लोग हैं वो मदर नेचर को एक्सप्लॉइट ना करें, इस वजह से ये मदर नेचर का भी राइट है ना। तो ये पर्टिकुलर चीज़ इस रूलिंग के अंदर या जो पेरेंट्स पैट्री हमने देखा उसके अंदर ये चीज़ मतलब एक तरह से करी गई। साथ ही साथ आप जानते हो राइट टू लाइफ, ठीक है, आर्टिकल 21 के अंदर भी आपने देखा होगा, पढ़ा होगा, ठीक है। तो ये पर्टिकुलर चीज़ भी डिफरेंट डिफरेंट कोर्ट्स ने अलग बार बार बोली हुई है। तो क्योंकि नेचुरल एनवायरनमेंट हमारा एक बेसिक ह्यूमन राइट्स का पार्ट है, राइट टू लाइफ है, ठीक है ना, तो ये चीज़ भी इसके अंदर आ जाती है। साथ ही साथ किस तरह से हम एटीट्यूडनल चेंज ला के आ सकते हैं, बिहेवियरल चेंज ला के आ सकते हैं, ये चीज़ें भी इस पर्टिकुलर जो जजमेंट दिया गया सुप्रीम सॉरी हाई कोर्ट के द्वारा, मद्रास हाई कोर्ट के द्वारा यहाँ डिस्कस करी गई। तो इसकी सारी चीज़ें ध्यान रखनी है, पेरेंट्स पैट्री वाला भी एंड कॉरस्पॉन्डिंगली किस तरह से लीगल एंट्री स्टेटस का क्या मीनिंग होता है वो भी हमें समझना चाहिए। नेक्स्ट आर्टिकल है रिगार्डिंग चमोली डिजास्टर। देखो अगर ना आप पिछले लगभग एक साल से थोड़ा न्यूज़ को फॉलो कर रहे हो तो 2021 में ना एक उत्तराखंड में जो चमोली डिस्ट्रिक्ट है वहाँ पर एक काफ़ी बड़ा एक डिज़ास्टर हुआ था। अब हुआ क्या था तब ना, देखो जब ये डिज़ास्टर हुआ तो वहाँ के साइंटिस्ट ढूँढने लग गए कि इसके पीछे का क्या रीज़न हो सकता है। और सबसे पहले जब इसका रीज़न ढूँढने की कोशिश करी गई ना, तो ज़्यादातर साइंटिस्ट ने बोला कि ये जी एल ओ एफ की वजह से हुआ है। अब जी एल ओ एफ क्या होता है? ग्लेशियल लेक आउटबर्स्ट फ्लड। तो ज़्यादातर साइंटिस्ट ने ऐसा बोला कि हो सकता है कि ये G L O F that is glacial lake outburst flood की वजह से हुआ हो। उसमें क्या होता है, देखो जैसे ना मान लो कोई ग्लेशियर है, ठीक है, अब ग्लेशियर के पास में ना एक लेक बन जाती है, ठीक है, और फिर वहाँ से उस लेक के अंदर अचानक से पानी सडनली रिलीज होता है, तो उसको बोल देते हैं जी एल ओ एफ। हो सकता है कि जैसे मान लो कभी कि ग्लेशियर का कोई टुकड़ा यहाँ पे आके गिरा, तो जो ये जो लेक है ये यहाँ से बहुत सारा अचानक से बहुत सारा पानी निकलेगा और वो पानी फिर नीचे नीचे बहता, नीचे जो भी फर्दर जो भी हमने सेटलमेंट्स कर रखी होंगी उनको डिस्ट्रक्ट कर देता है। जैसे मतलब ना वो जो थे इलेक्ट्रिसिटी के लिए हमने वहाँ पे सेटलमेंट बना रखी थी तो उसको काफ़ी हद तक नुकसान हुआ था, काफ़ी लोगों की डेथ भी हुई थी, राइट। तो ये सारी चीज़ें मतलब तब बोली गई थी कि जी एल ओ एफ यानी कि ग्लेशियल लेक आउटबर्स्ट फ्लड की वजह से हुआ होगा। पर कहीं ना कहीं अब फिर साइंटिस्ट ने फर्दर रिसर्च किया और फर्दर रिसर्च के बाद ये पता लगा कि इसके पीछे का रीज़न पता क्या है। इसके पीछे का रीज़न था seismically active before the disaster hit, कि ये पूरा रीजन काफ़ी हद तक सीज्मिकली एक्टिव था। तो इस वजह से हुआ क्या, ठीक है ना, जो रॉक आइस डिटैचमेंट हुआ, ठीक है, आप जानते हो सीस्मिक लिए हमने अर्थक्वेक्स वगैरह में ये सारी चीज़ें को बहुत अच्छे से ज्योग्राफी में डिस्कस भी किया हुआ है। ठीक है, तो रॉक आइस का जो डिटैचमेंट हुआ उसके हमें सिग्नल्स मिले हैं, साथ ही साथ एक नया फॉर्मेशन का भी हमें मिला है। ठीक है, तो कहीं ना कहीं जो सीस्मिकली एक्टिव रीजन था ना उसके पीछे का मेजर रीज़न माना गया है, और जो जी एल ओ एफ था वो पर्टिकुलर चीज़ को मतलब थोड़ा सा अब इसको हटा दिया गया है। हालांकि पहले यही सोचा गया था कि, कि जो लेक बनी हुई है ना मतलब ग्लेशियल के आसपास ही, तो उसके कॉरस्पॉन्डिंग ये चीज़ हुई होगी। तो I hope आपको ये चमोली डिजास्टर के पीछे का क्या रीज़न था, किस तरह से साइंटिस्ट ने रिसर्च करके इसके रीज़न को ढूंढा, वो चीज़ भी आप समझ गए होंगे। नेक्स्ट आर्टिकल जो हम डिस्कस करेंगे that is कि एक स्टडी आई है जिसने बताया है कि जो सी फ्लोर स्प्रेडिंग है वो 35% से ग्लोबली स्लो डाउन हो चुकी है। देखो, एक मैं आपको छोटा सा होमवर्क देना चाहता हूँ, आपको पूरा का पूरा ये जो ना इस चीज़ को आपको रिवाइज करना है, जैसे किस तरह से अल्फ्रेड वेजनर ने स्टार्टिंग करी इस चीज़ की, कॉरस्पॉन्डिंग उन्होंने क्या क्या हमें हमारे पास एविडेंसेस निकल आए कि ये चीज़ ऐसे हो रही है, ठीक है ना। आ, साथ ही साथ फिर उसके बाद क्या उन्होंने इसके पीछे के क्या रीजंस दिए, जैसे पोल फ्लिंग फोर्स हो गया या और जो क्या रीजंस इनके द्वारा दिए गए थे, टाइडल फोर्स, ठीक है। और फर्दर उनको फिर कैसे नेक्स्ट थ्योरीज में डिस्प्रूव किया गया, सी फ्लोर स्प्रेडिंग थ्योरी क्या है, हैरी हेस का क्या कंट्रीब्यूशन है, या फिर हम फाइनली किस तरह से हम जो हमारी मेन थ्योरी है उसकी तरफ हम पहुंच पाए। तो ये सारे आपको इन चीज़ों के बारे में पता होना चाहिए। हमने मेंस के अंदर भी इसके रिगार्डिंग क्वेश्चन देखा हुआ है, एक फुल फ्लेज क्वेश्चन भी आ चुका है। फर्दर आने वाले टाइम में भी ये चीज़ इंपॉर्टेंट है। और कहीं ना कहीं ये जो देखो प्लेट टेक्टोनिक्स होता है, ये आगे जाके हमारा जो वॉल्केनो हो गया, अर्थक्वेक्स हो गया, या डिफरेंट जो भी हमें चीज़ें देखने को मिलती हैं तो उसके पीछे का एक तरह के रीज़न बनता है। तो ये पूरी चीज़ें आप एक बार होमवर्क की तरह ले सकते हो और आपको ये चीज़ें रिवाइज करनी है। तो देखो बात करें इस डेटा पॉइंट की, तो यहाँ पे क्या हुआ है कि सी फ्लोर स्प्रेडिंग के लिए ना एक स्टडी हुई। तो यहाँ पे रिसर्चर ने क्या स्टडी किया, एक तरह के जो भी डिफरेंट डिफरेंट रॉक्स हो उनके कॉरस्पॉन्डिंग मैग्नेटिक रिकॉर्ड्स को स्टडी किया गया और उससे कुछ फाइंडिंग्स निकली, राइट। यहाँ पे मैंने आपने सी फ्लोर स्प्रेडिंग का डायग्राम बनाया हुआ है और इस तरह के डायग्राम्स आप अपने मेंस के एग्जाम में भी डेफिनेटली ड्रॉ कर सकते हो कि किस तरह से मैग्मा आता है, ओशनिक क्रस्ट क्या होती है, कॉन्टिनेंटल क्रस्ट क्या होती है, अपर मेंटल, लोअर मेंटल, ये सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट हैं। तो इस स्टडी के कॉरस्पॉन्डिंग क्या फाइंडिंग्स मिली कि जो हमारा सी फ्लोर है वो किस रेट पे स्प्रेड हो रहा है, अप्रॉक्सीमेटली 140 मिलीमीटर्स पर ईयर। पहले 15 साल पहले जब स्टडी करी गई थी तब नियरली ऐसा देखा गया था कि ये पहले मतलब 200 मिलीमीटर पर ईयर के अराउंड स्प्रेड हो रहा था, पर अब ये 140 मिलीमीटर पर ईयर पे स्प्रेड हो रहा है। तो कहीं ना कहीं कम हो गया ना सी फ्लोर स्प्रेडिंग की जो रेट है, मतलब मूव सी फ्लोर तो अभी भी स्प्रेड हो रहा है पर उसकी जो रेट है वो कम हो गई है, ठीक है। तो ऐसा नहीं सोचना कि सी फ्लोर स्प्रेड नहीं हो रहा, नहीं, स्प्रेड तो हो रहा है पर उसकी रेट कम हो गई है। और साथ ही साथ ये भी देखा गया कि हर रिज की जो स्पीड है वो कम ज़्यादा है, किसी की हो सकता है बढ़ गई हो पहले से, किसी की ज़्यादा हो गई हो, तो इस तरह से सभी का अलग अलग वेरिएशंस है। बट अगर सभी को मतलब हमें एज एन एवरेज देखें तो वो नियरली 35% ग्लोबली हमें स्लो दिखती हुई मिल जाती है। और यहाँ पे जो डेटा हमें मिला है उस हिसाब से क्या है कि ईस्टर्न पैसिफिक के जो अलॉन्ग रिजेस हैं वहाँ पर वो स्लोअर हो चुके हैं, तो इस वजह से मेजर एक जो वर्ल्ड का एवरेज है वो 35% ग्लोबली वो कम हो गया है, राइट। इसके साथ ही देखो किस तरह से मतलब ना हमारे पास और भी मतलब मेंटल कन्वेक्शन के क्या चेंजेस आ रहे हैं, किस तरह से हीट को ट्रांसफ़र किया जा रहा है, ये चीज़ें भी इसके अंदर हैं। और सी फ्लोर स्प्रेडिंग जो मैंने आपको होमवर्क दिया है उसके कुछ बेसिक इन्फॉर्मेशन मैंने यहाँ भी लिख रखी है कि किस तरह से ना ये चीज़ वर्क करती है, टेक्टोनिक प्लेट्स किस तरह से सेपरेट होती हैं, वहाँ से मैग्मा निकलता है, फिर मैग्मा कूल डाउन करता है, अकॉर्डिंगली हमें मिड ओशनिक रिजेस हमें देखने को मिलते हैं, so on and so forth. पर आप एक बार इस पर पूरे प्रोसेस को starting from Alfred Wegener final to the plate tectonics में क्या क्या चेंजेस आए, किस तरह से इसको एक्सप्लेन किया गया है, कौन सी थ्योरीज ने किस तरह से इंप्रूव किया, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको कहीं ना कहीं एज अ होमवर्क आप ले लीजिए, आपको ये डेफिनेटली रिवाइज करनी है। नेक्स्ट आर्टिकल जो हम डिस्कस करेंगे that is regarding international plant based food working group. अब ये ना एक तरह की बस एक बॉडी बना दी गई है, ठीक है, एक नई बॉडी बनी है जो कि प्लांट बेस्ड फूड सेक्टर को सपोर्ट करने के लिए है। ज़्यादा डिटेल में नहीं जाना, पर क्योंकि ना इस particular international plant based food working group में सात कंट्रीज़ हैं, उन सात कंट्रीज में से एक इंडिया भी है, इस वजह से पढ़ना थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है। और प्लांट बेस्ड फूड क्या होते हैं, ये उस तरह के मतलब ना फूड्स होते हैं जो प्लांट से हम डिराइव करते हैं, और यहाँ पे कोई भी इंग्रेडिएंट एनिमल से डिराइव नहीं होता, मतलब बिल्कुल भी नहीं। जैसे कि फॉर एग्जांपल देखो, फ्रूट्स हो गया, वेजिटेबल्स हो गया, grains, pulses, legumes, nuts and meat के सब्स्टिट्यूट, ठीक है ना। तो मीट के सब्स्टिट्यूट इसके अंदर होते हैं, मीट नहीं, ठीक है, मीट तो एनिमल डिराइव्ड इंग्रेडिएंट हो गया, मीट के सब्स्टिट्यूट जो प्योरली हमें प्लांट से डिराइव करने को मिलते हैं उनको बोल देते हैं प्लांट बेस्ड फूड। और ये जो पर्टिकुलर बॉडी है international plant based food working group, ये इस पर्टिकुलर सेक्टर को किस तरह से ग्रो करना है, कैसे इसको सपोर्ट देनी है, उसके लिए बनाई गई है। और इसमें सात कंट्रीज़ हैं इंक्लूडिंग इंडिया। तो I hope आपको ये international plant based food working group भी समझ आ गया होगा।
तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.